नमस्कार, welcome to all of you Target with Alok official YouTube channel. My name is Shivanand Dubey. हम लोग इससे पहली क्लास में परसेंटेज के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे। परसेंटेज में सीजीएल में कैसे क्वेश्चंस बनेंगे ये आप लोगों से डिस्कस कर चुके थे, और कैसे आप लोग परसेंटेज की वैल्यू को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे एंड फ्रैक्शन की वैल्यू को परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे ये भी डिस्कस कर चुके थे। उस पर हम लोगों ने फाइव टू सिक्स क्वेश्चन भी सॉल्व किए थे। तो चलिए आइए हम लोग परसेंटेज के दूसरे कॉन्सेप्ट को डिस्कस करते हैं, जो कि परसेंटेज के अलावा जैसे आप लोग प्रॉफिट एंड लॉस सॉल्व करोगे या जो है आप लोग बार ग्राफ वाले क्वेश्चन सॉल्व करोगे यानी डीआई के क्वेश्चन सॉल्व करोगे, उनमें क्वेश्चन के फॉर्म में कंपैरिजन करने के लिए वैल्यू गिवन होता है, तो उसे कैसे हम लोग इजी अप्रोच में सॉल्व करेंगे, इनका यूज सारे अर्थमेटिक में करेंगे तो वो समझते हैं। तो चलिए आइए देखिए, सबसे पहले नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है जो हम लोग पढ़ेंगे। कॉन्सेप्ट अभी डिस्कस कर रहे हैं कि कॉन्सेप्ट एक बार जैसे टू वेरिएबल्स है आपस में उनको कंपैरिजन करना है, तो कंपैरिजन का मतलब हुआ तुलना करना है। तो आप लोग कंफर्म है कि तुलना कैसे करेंगे, तुलना हमेशा सिमिलर वेरिएबल में, यानी दो वेरिएबल अगर गिवन होंगे उनकी यूनिट सेम होना चाहिए। सपोज अगर आप लोगों से बोल दिया जाए कि age of Ram, age of Ram is 25 year, Ram की एज 25 ईयर है एंड their weight is 35 KG, तो आप लोग बताओ क्या एज को वेट से कंपैरिजन कर सकते हैं, आयु को भार से कंपैरिजन कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। कहने का मतलब जब भी आप लोग कंपैरिजन करोगे टू यूनिट का, तो अगर ये किसी का एज दिया होगा यहां भी एज होना चाहिए, अगर ये किसी का वेट दिया तो ये भी वेट होना चाहिए। कहने का मतलब always comparison to similar unit में करते हैं। तो ऐसे हम लोग फॉर्मूले के फॉर्म में समझते हैं। सपोज टू यूनिट ऐसे दिया है, two unit x and y के फॉर्म में दिया है। सपोज एक एक्स दिया है टू वेरिएबल और एक वाई दिया है। तो आप लोगों से क्वेश्चन ऐसे बनेगा कि x is what percentage of y, यानी एक्स वाई का कितना प्रतिशत है, एक्स वाई का कितना प्रतिशत है। अगर इसको दूसरे तरीके से बोले, सेम क्वेश्चन को आप लोग बोल सकते हो कि what percentage of y is x, यानी वाई का कितना प्रतिशत एक्स है, दोनों सेम लैंग्वेज है। कहने का मतलब क्वेश्चन ये करा कि एक्स वाई का कितना प्रतिशत है, यानी एक्स कोई वेरिएबल है, दूसरा वेरिएबल वाई है, तो एक्स वाई का मतलब जिनसे तुलना करना है, एक्स वाई का लैंग्वेज ध्यान देंगे आप, जिससे कंपैरिजन करना है, जिससे तुलना करना है, वो ऑलवेज आप लोग डिनोमिनेटर में रखोगे और जिसको कंपैरिजन करोगे न्यूमरेटर में और 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो वो वैल्यू परसेंटेज में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये फॉर्मूले के फॉर्म में कैसे आप लोग बनाओगे, एक्स और वाई वेरिएबल में ऐसे बनाओगे कि एक्स वाई का यानी वाई से कंपैरिजन करना तो वाई डिनोमिनेटर में, इसी को आप लोग बोलोगे what percentage of y is x. कहने का मतलब हुआ कि एक्स जो है वाई का कितना परसेंटेज है, तो ऐसे लिखोगे। ओके, अब जो आप लोग कंपैरिजन करते हो तो ये कंपैरिजन एक्स और वाई, जो एक्स और वाई वेरिएबल होंगे ये वैल्यू के फॉर्म में हो सकते हैं, यानी वैल्यू का मतलब कोई न्यूमेरिकल वैल्यू दिया होगा, किसी का एज दिया होगा, वेट दिया होगा या किसी का शेयर दिया होगा। सपोज हम ऐसे बोल दें कि राम की मंथली इनकम 5000 है, राम की मंथली इनकम 5000 है और मोहन की मंथली इनकम 8000 है, मोहन की मंथली इनकम 8000 है और क्वेश्चन ये बोल दिया जाए कि monthly income of Ram, monthly income of Ram is what percentage of monthly income of Mohan. यानी आप लोग क्लियर है, हमने एक एग्जांपल लिया कि राम की मंथली इनकम पांच हजार रुपए है और मोहन की मंथली इनकम आठ हजार रुपए है, तो राम की इनकम श्याम की इनकम से कंपैरिजन करना है। इसका मतलब हुआ कि राम की इनकम मोहन की इनकम से, मोहन की इनकम से कंपैरिजन करना है, तो आप लोग क्या करो, मोहन की इनकम डिनोमिनेटर में, तो ये कंपैरिजन किस फॉर्म में हो गया, वैल्यू के फॉर्म में हो गया, वैल्यू के फॉर्म में कंपैरिजन। नेक्स्ट देखोगे, अगर हमें डेटा परसेंटेज के फॉर्म में आपस में कनेक्टेड है तो परसेंटेज का फॉर्म मीन्स ये हुआ कि आप लोग ऐसे बोल दिया जाए कि सपोज कहा जाए कि एक क्लास में 7500, एक क्लास नहीं एक कॉलेज बोल देना, एक कॉलेज में 7500 स्टूडेंट है, ये 7500 टोटल छात्र हैं, टोटल स्टूडेंट हैं। इनमें आप लोगों को बोल दिया जाए छात्रों में 60% बॉयज हैं, छात्रों में क्या 60% बॉयज हैं, तो इसका मतलब अंडरस्टूड है कि जब भी 100% कोई वैल्यू होगा तो वो जितने पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट होगा, यानी जितने पार्ट के में अलग-अलग हम डिवाइड करेंगे, विभाजित करेंगे, उनके सम के ऊपर इक्वल होगा। जैसे मान लो हम बोल दें कि एक कॉलेज में 60% छात्र, अ, अगर हम बोलें कि, अ, बॉयज हैं यानी लड़के हैं, इसका मतलब हुआ कि जो रिमेनिंग होंगे अगर वो गर्ल्स को प्रेजेंट कर रहे होंगे तो 40% क्या होंगे, गर्ल्स होंगे। इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि मान लो कि टोटल जितने बॉयज हैं, मान लीजिए सात हजार बॉयज हैं या जो भी बॉयज हैं, बॉयज में 50% हॉकी प्ले करते हैं, बाकी नहीं करते हैं, इसका मतलब 50% नहीं करते हैं। तो जिनमें वैल्यू को डिस्ट्रीब्यूट करोगे उनका यानी जो एक्सेप्टेंस होगा, यानी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों का सम क्या होगा, 100 के इक्वल होगा। जैसे यहां हमने बोला कि 60% बॉयज हैं तो इसका मतलब 40% क्या होंगे, गर्ल्स होंगे, अगर रिमेनिंग गर्ल्स कहा जा रहा है। तो यहां से अगर आप लोगों को नंबर फाइंड करना है तो ऐसे लिखोगे, इसके पहले भी हम लोग डिस्कस कर चुके थे कि 7500 टोटल स्टूडेंट हैं, उनमें 60% बॉयज हैं, तो आप लोग वैल्यू चाहिए तो 7500 का 60% फाइंड करोगे, और अगर गर्ल्स का नंबर चाहिए वैल्यू में तो 7500 का आप लोग 40% फाइंड करोगे। लेकिन हम क्या कहना चाह रहे हैं, जब भी परसेंटेज में कंपैरिजन करना है, सपोज ऐसे बोल दें कि the number of girls is what percentage of number of boys, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर गर्ल्स और बॉयज के नंबर को हम परसेंटेज में आपस में कनेक्ट कर सकते हैं तो जरूरी नहीं कि वैल्यू को हम रिलेट करें। जैसे इस वाले क्वेश्चन में देखो तो आप लोग क्या करोगे, 7500 का 40% गर्ल्स है, तो यानी 7500 यहां लिखोगे, तो सपोज यहाँ क्या करोगे, बॉयज की अगर बात करो 7500 का 60% क्या है, बॉयज हैं। तो आप लोग बताओ, अगर यहाँ पे आप लोग 7500 लिखते, यहाँ भी 7500 लिखते, तो उसका वैल्यू निकालते तो कहीं ना कहीं टाइम थोड़ा सा ज्यादा लगता। तो कहने का मतलब हमेशा कंपैरिजन परसेंटेज में जो कॉमन डेटा होगा वो यूज नहीं करते हैं। तो कॉमन डेटा का मतलब 7500 टोटल नंबर हुआ, टोटल नंबर को यहाँ यूज नहीं करना है। तो जिनमें कंपैरिजन करना है, अगर वो डायरेक्टली परसेंटेज में वैल्यू गिवन है तो हम क्या करेंगे, परसेंटेज में ही डायरेक्ट कंपैरिजन करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब लोग, जब आप लोग डीआई के क्वेश्चन यानी आंकड़े वाले क्वेश्चन सॉल्व करोगे उनमें इनका बहुत यूज करते हैं कि क्वेश्चन को हम शॉर्ट फॉर्म में लिख के ओरल आंसर बता सकें। नेक्स्ट देखोगे एक तरीका वो रेशियो के फॉर्म में, यानी अगर कोई डेटा रेशियो के फॉर्म में जिनमें कंपैरिजन करना है अगर रेशियो के फॉर्म में गिवन है तो आप लोग क्या करो, वैल्यू नहीं फाइंड करना है, डायरेक्ट रेशियो से ही रिलेट कर सकते हो। सपोज एक सिंपल एग्जांपल देखते हैं, अभी हम लोग इस पे क्वेश्चंस देखेंगे, एक ओवरव्यू है कि रेशियो में कैसे क्वेश्चंस बनते हैं। सपोज आप लोगों से ये बोल दिया जाए कि पहले आप लोग मनी का डिस्ट्रीब्यूशन करते ही होंगे, ऐसे कहा जाए, मान लीजिए टोटल सेवन थाउजेंड रुपए को ए और बी में, सेवन थाउजेंड रुपए को ए और बी में थ्री रेशियो फाइव के रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करना है। किसमें? सात हजार रुपए को ए और बी में तीन और पांच के अनुपात में बांटना है। तो आप लोगों को बोल दिया जाए और ये बांटना है, ये तो कंफर्म है, यहाँ से ए का शेयर निकाल लोगे, बी का शेयर आप लोग निकाल लोगे। लेकिन जो कंपैरिजन परसेंटेज का क्वेश्चन अगर ऐसे बने कि बताइए find share of A is what percentage of share of B, यानी ए का शेयर बी के शेयर का कितना प्रतिशत है, यानी कंपैरिजन करना है कि ए का शेयर बी के शेयर का, तो इसका मतलब बी का शेयर डिनोमिनेटर में रखोगे। तो हम ही कह रहे हैं कि ए का शेयर और बी का शेयर आप लोग ऐसे नहीं रखना है कि पहले ऐसे फाइंड करोगे ए का शेयर, तो ऐसे लिखते थे ना, सात हजार को तीन और पांच में डिस्ट्रीब्यूट करो तो ए का शेयर कितना होगा, यानी three, three plus five eight की वैल्यू सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, यानी सेवन थाउजेंड, और आप लोग थ्री की वैल्यू फाइंड करोगे तो ए का शेयर, यानी एक्सपेंड फॉर्म में लिखोगे तो ऐसे होगा, ऐसे कैलकुलेट करोगे ए का एक्चुअल शेयर आ जाएगा। ओके, अच्छा अगर बी का शेयर आप लोगों को फाइंड करना है, देखिए टोटल एट पार्ट में बी को फाइव पार्ट मिलते हैं, यानी एट पार्ट की वैल्यू कितना सेवन थाउजेंड और बी का शेयर फाइव पार्ट की वैल्यू आप लोगों को फाइंड करोगे तो बी का शेयर आ जाएगा। तो जब इसमें पुट करोगे, हम ये कह रहे हैं कि यहाँ पे आप लोग ए और बी का शेयर वैल्यू के फॉर्म में ना निकालकर अगर रेशियो के फॉर्म में रखते, चाहे यहाँ से देखो अगर हम लिखें, देखो कैसे लिखोगे, ए का शेयर ऐसे लिखोगे ना, ए का share three by eight into seven thousand, B का share five by eight into thousand, और इंटू अगर हंड्रेड से आप लोग मल्टीप्लाई करते हो तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हो, देखिए seven thousand seven thousand cancel out हुआ, एट एट की कैंसिल आउट हुआ। कहने का मतलब आप लोग डायरेक्ट क्या कर सकते थे कि ए की वैल्यू कितना है थ्री और बी का शेयर कितना है फाइव, इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, जो भी आ गया, यानी फाइव टू जा हुआ ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी परसेंट आ गया। तो कहने का मतलब हुआ कि जो कंपैरिजन परसेंटेज में अगर हमें किसी वैल्यू का कुछ परसेंटेज फाइंड करना है और दूसरे वैल्यू का कुछ और परसेंटेज फाइंड करना है। अगर वो परसेंटेज वैल्यू आपस में कनेक्टिंग फॉर्म में है या परसेंटेज की वैल्यू के अलावा भी अगर रेशियो के फॉर्म में दिया है, रेशियो आपस में कनेक्टिंग फॉर्म में, जैसे ये हुआ तो इसको ए और बी में डिस्ट्रीब्यूट करना था, ए और बी जिनमें कंपैरिजन करना था तो वो आपस में रेशियो में दिया गया उसका शेयर, तो आप लोग क्या करोगे, सिर्फ रेशियो का ही यूज करोगे। अच्छा, जिनको इन सब में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो तो हमेशा क्या करिए, जब भी डेटा परसेंटेज या रेशियो के साथ हो तो डेटा को एक्सपैंड फॉर्म में, एक्सपैंड का मतलब ये हुआ कि आप लोगों को सॉल्व नहीं करना है। सॉल्व नहीं करने का मतलब जैसे ये हुआ कि 7000 को यहाँ ए और बी में तीन अनुपात पांच के अनुपात में डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो आप लोग ए का शेयर निकालोगे three by eight into seven thousand, यानी कैलकुलेशन नहीं करनी है, कैलकुलेशन नहीं करनी है, बट कैलकुलेशन करेंगे कैसे वैसे लिख देना है। तो जब लिख दोगे तो उनमें जो कॉमन होगा अपने आप डिविजिबल हो जाएगा। तो I hope ये आप लोगों को समझ में आया होगा। कंपैरिजन परसेंटेज जिनसे कंपैरिजन करेंगे डिनोमिनेटर में रखेंगे, और कंपैरिजन डेटा हमेशा वैल्यू के फॉर्म में हो या परसेंटेज के फॉर्म में हो या रेशियो के फॉर्म में हो, या जो है अगर नहीं समझ में आ रहा है तो डेटा को सॉल्व ना करके एक्सपैंड फॉर्म में लिख के देन कंपैरिजन करोगे। इससे क्या होगा, आप लोग जो बार ग्राफ वाले क्वेश्चंस हुए या और सभी में देखेंगे प्रॉफिट लॉस में यूज होगा, एसआईसीआई में यूज होगा, सब में आपस में कंपैरिजन करने के लिए क्वेश्चंस बनते हैं, तो इसके थ्रू आप लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए हम लोग सिर्फ अभी कंपैरिजन परसेंटेज पे कुछ एग्जांपल देखते हैं जो आप लोग रिलेट कर सकते हो। तो यहाँ पहले हमने एक्स और वाई का किया है, तो इस टाइप में कंपैरिजन कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट देखोगे, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, इसी को दूसरे तरीके से बोल सकते हैं। अभी टू वेरिएबल क्या थे, एक्स और वाई था, तो हम क्या करते थे, एक्स वाई का कितना परसेंटेज है, लेकिन यहां क्या बोला गया देखो, y is what percentage of x, यानी y x का कितना प्रतिशत है। देखो वही है ना, पहले क्या था एक्स वाई का, अब लैंग्वेज क्या बोला गया y x का। तो लैंग्वेज से आप लोगों को समझना है जिससे तुलना करना है, यानी x से तुलना करना है, तो x की वैल्यू ऑलवेज डिनोमिनेटर में होगा और इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो। तो जिनसे तुलना करना हो वो समझना है नीचे रहेगा, जैसे y x का, तो यहाँ पे लैंग्वेज पड़ेगा तो x से कंपेरिजन करना, x नीचे रहेगा और y न्यूमरेटर में इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, परसेंटेज लगा दो। अच्छा, इसी को दूसरे तरीके से लैंग्वेज में बोला गया कि x का कितना प्रतिशत y, x का कितना प्रतिशत y का मतलब है कि कंपैरिजन तो x से ही किया जा रहा है, तो सो x ही नीचे रहेगा। यानी इनको दो तरीके से हम हिंदी और इंग्लिश में बोलने का तरीका है। तो आप लोग पहले लैंग्वेज पढ़िएगा, जिनसे तुलना करना है सिर्फ माइंड में एक ही चीज ध्यान रखो, जिनसे तुलना करना वो डिनोमिनेटर में होगा, बस रेट कर दो। अगर इसको आप लोग फॉर्मूले में लिख रहे हो तो ऐसे लिखोगे। ओके, चलिए नेक्स्ट कुछ अच्छे क्वेश्चंस पे आते हैं।
चलिए इससे क्वेश्चन देखो, कंपैरिजन परसेंटेज वाले सारे होंगे। अभी सबसे आसान क्वेश्चन है कि वैल्यू के फॉर्म में आप लोग प्रॉपर क्वेश्चन रीड करिए। Out of 8750 student in a college, 6125 opted go for picnic, what percentage student opted for picnic? ये चीज ध्यान देना कि सबसे पहले हम ये समझना कंपैरिजन किससे करना है। ये वही वाले क्वेश्चन है, कह रहा कि एक कॉलेज में 8750 टोटल स्टूडेंट हैं। अब टोटल स्टूडेंट में 6125 लोगों ने पिकनिक ऑप्ट किया, पिकनिक जाने का निर्णय किया। तो कह रहा है percentage opted student for picnic. तो इसका मतलब हुआ, तो पहले माइंड में फ्रेम करोगे फॉर्मूला क्या लगाएंगे। जो परसेंटेज स्टूडेंट ऑप्टेड पिकनिक है, यानी ऐसे लिख सकते हैं, इसका मतलब जितने लोगों ने पिकनिक जाने का विकल्प चुना उनका परसेंटेज, इसका मतलब जितने टोटल स्टूडेंट हैं, ये कंफर्म है कि कितने परसेंट लोगों ने पिकनिक जाने का विकल्प चुना, इसका मतलब आउट ऑफ क्या है, टोटल। ये लैंग्वेज समझना है, यानी ये नहीं कर रहा कि कितने लोग गए और कितने लोग नहीं गए उनमें कंपैरिजन करना, उनमें नहीं करना है, करना है टोटल से जितने लोग पिकनिक जाने का निर्णय किए, जितने लोग ऑप्ट किए। तो एक माइंड में फॉर्मूला हम फ्रेम कर लेंगे, percentage student who opted for picnic is, total कितने लोगों ने ऑप्ट किया 6125, यानी 6125। टोटल स्टूडेंट कितने थे 8750 मल्टीप्लाइड बाई 100 कर दोगे। देखिए ये जो डेटा दिया है 6125 और 8750, ये वैल्यू के फॉर्म में सबसे आसान क्वेश्चन है, तो इनको सॉल्व कर लोगे आंसर। देखिए कट करोगे 25, यहां से 25, अ, यहां सॉल्व करोगे या डायरेक्टली डिवाइड करके देखो, क्योंकि इसका जो ऑप्शन है देखो अगर एग्जैक्टली डिविजिबल हो रहा है तो एग्जैक्टली डिवाइड कर दोगे, सॉल्व कर लीजिए। चलिए यहां से 25, अ, 3 जा 75 हुआ, 75 एंड 12 25 5 जा ये बनेगा। अगेन 25 अगर सॉल्व करोगे 2 जा 25 2 जा 50 हुआ, एंड, uh, कितना 11 बचेगा ना, 11 25 4 जा 25 4 जा 100 12 25 5 जा। अब देखो इसका लगभग कितना 35 का कितना टाइम्स हुआ, लगभग सेवन थ्री जा ट्वेंटी, यानी 7 गुना हुआ ना, यहाँ से सात पचे पैंतीस हुआ, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन और थ्री ट्वेंटी फोर, यानी इसका 7 गुना हुआ, तो 70% इसका आंसर हुआ। तो जब एग्जैक्टली कोशिश, अ, कहीं आंसर ऑप्शन में दिया हो तो कोशिश करिएगा डायरेक्टली कोशिश करें मल्टीप्लाई डिवाइड करने का, तो आंसर आ जाएगा। तो I hope इसमें किसी को डाउट नहीं होगा। ये कंपैरिजन सबसे आसान था, सिंपल फॉर्म में था। कहने का मतलब जैसे हम इसको ऐसे भी फॉर्म में बोल सकते हैं कि मान लीजिए एक एग्जाम होता है, एग्जाम में टोटल मैक्सिमम मार्क्स 800 है, यानी 800 मैक्सिमम मार्क्स हैं। अगर बोल दिया जाए उसमें 500 पास होने के लिए चाहिए तो कितने परसेंट पास होने के लिए चाहिए, तो माइंड में कितने परसेंट पास होने के लिए चाहिए, यानी आउट ऑफ टोटल से पास होने वाला हमें परसेंटेज फाइंड करना है, तो यानी pass upon total marks into 100। तो ये समझना है मेन आउट ऑफ किससे कंपैरिजन करना है। ओके, I hope इसमें कोई डाउट नहीं होगा। ये सिंपल सा क्वेश्चन, अ, वैल्यू के फॉर्म में कंपैरिजन था। चलिए नेक्स्ट देखोगे कंपैरिजन परसेंटेज वाले सेम ही क्वेश्चन।
तो ये भी कंपैरिजन परसेंटेज का क्वेश्चन आप लोग प्रॉपरली रीड करिए। In a college there are total 7500 student, out of which 62.5% are boys. Then find the percentage number of girls to that percentage total number of boys. अब देखिए यहाँ पे आउट ऑफ क्लियर दे दिया गया, पहले वाले में थोड़ा सा हिडन फॉर्म में था, हमें समझना था, यहाँ क्लियर दे दिया गया। ये कह रहा है कि find the percentage number of girls, ध्यान देना, number of girls is what percentage of total number of boys. कहने का मतलब यहां से समझिए तो बताइए लड़कियों की संख्या किसके, यानी लड़कों की संख्या, लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या की कुल संख्या का कितना परसेंट है। तो पहले फॉर्मूला आप लोग क्या लगाओगे कि हमें कह रहा है गर्ल्स का नंबर, यानी लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या यानी बॉयज के नंबर का कितना प्रतिशत है। तो पहले तो कंपैरिजन वाला जो फॉर्मूला है वो माइंड में फ्रेम करोगे कि जो भी हम लोग डेटा गर्ल्स और बॉयज का फाइंड करेंगे तो उनमें जो कंपैरिजन करना वो क्या है, गर्ल्स का कंपैरिजन बॉयज से करना है। इसका मतलब गर्ल्स बॉयज का कितना परसेंटेज है, इसको ऐसे आप लोग लिखोगे। ओके, अब देखिए यहां से क्या लिखा है, टोटल गर्ल्स और बॉयज का अगर नंबर आप लोग फाइंड करोगे, क्वेश्चन क्या करा, एक कॉलेज में 7500 स्टूडेंट हैं जिनमें 62.5% क्या है, ये दिया बॉयज हैं। ओके, तो अब आप लोग बताओ रिमेनिंग गर्ल्स हैं, तो ये अंडरस्टूड है कि जब भी यहाँ परसेंटेज का डिस्ट्रीब्यूशन होगा टोटल 100 के सम के इक्वल होगा। यानी अगर हम बोल दें किसी क्लास में 60% बॉयज हैं, इसका मतलब 40 गर्ल्स हैं, तो वैसे यहाँ कह रहा है किसी कॉलेज में टोटल नंबर में से 62.5% बॉयज हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि 37.5% क्या होंगे, गर्ल्स होंगे कि नहीं होंगे, क्योंकि दोनों का सम क्या होना चाहिए, 100 की इक्वल होना चाहिए, और दोनों को इन्हीं टू पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट किया गया है ना। तो आप लोग अगर नंबर की बात करो क्या निकालोगे, बॉयज चाहिए तो इसका मतलब 7500 का 62.5% बॉयज आ जाएगा। गर्ल्स का नंबर चाहिए तो 7500 का 37.5% निकालोगे, नंबर ऑफ गर्ल्स आ जाएगा। लेकिन क्या हमें नंबर चाहिए? नहीं, हमें कंपैरिजन करना है। तो इसमें देखेंगे कि जो डेटा है नंबर के फॉर्म में ना देके हमें अगर परसेंटेज से भी इंटर लिंक हो रहा है तो भी यूज कर सकते हैं। जैसे यहां क्वेश्चन क्या था, गर्ल्स का नंबर कितना, 37.5%, यानी ये तो कंफर्म है 7500 यहां लिखते हैं आप लोग अगर नंबर निकालना था। वैसे बॉयज का नंबर फाइंड करने में भी आप लोग क्या लिखते, यहाँ 62.5 7500 का लिखते इंटू 100। तो जब ये 7000 कॉमन डेटा था तो ये वैसे कैंसिल आउट हो जाता। तो इसका मतलब जो डेटा आपस में कनेक्ट करना है अगर वो परसेंटेज के फॉर्म में गिवन है तो भी डायरेक्ट आप लोग रिलेट कर सकते हो। यहां से आप लोग सॉल्व कर दो, डेसिमल कैंसिल हुआ, 25 1 जा 25 5 जा, 25 का ये स्क्वायर है, यहां से 25 4 जा 15 4 जा 60%, डायरेक्टली 60% आप लोग रिलेट कर सकते हो। देखो यहां भी हम कोई ट्रिक नहीं रिलेट कर रहे हैं, हम लोग अभी परसेंटेज पढ़ रहे हैं तो सारे वैल्यू को जिस फॉर्म में दिया उसी फॉर्म में यूज कर रहे हैं। अदरवाइज हम लोग क्या करते हैं, परसेंटेज को हम लोग रेशियो में कन्वर्ट करके भी रिलेट कर सकते हैं। जैसे अगर इसी क्वेश्चन की बात आप लोग करो कि यहाँ पे क्या दिया, परसेंटेज में था, डायरेक्टली आप लोग परसेंटेज में वैल्यू पुट कर दिया तो भी आंसर आ गया। दूसरा तरीका था कि जैसे 62.5% बॉयज हैं, मतलब हम बोल दें कि टोटल का, जैसे सिंपल आप लोग पहले कंपैरिजन वाले से पहले कन्वर्ट करने वाले लिखे थे, उसमें क्या समझते थे, मान लो 40% है तो हम ये समझते थे 40% का मतलब हुआ कि ये 100 का 40 पार्ट है ना, परसेंटेज हटाओगे 100, यानी 100 का 40 पार्ट है, और इसी को अगर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे तो 2 का 5 पार्ट है, यानी 5 किसको प्रेजेंट करता है, ये होल को प्रेजेंट करता है, यानी पूरे का और न्यूमरेटर वाला उसका उतना भाग प्रेजेंट करता है। जैसे यहाँ पे आप लोग बात करो 62.5% बॉयज है, यानी टोटल छात्र का 62.5 बॉयज है, तो अगर आप लोग 62.5 को भिन्न में बदलो, फ्रैक्शन में बदलो, तो इसकी वैल्यू कितना हुआ 62.5 बाई 100। तो 62.5 बाई 100 इसको ऐसे करोगे ना, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे। अच्छा, कुछ लोग इसको ऐसे कट करके करेंगे, पॉइंट आएँगे जीरो, और कुछ लोगों को जिनको वैल्यू पता होगा, शायद हमने बताया था कि लास्ट में अगर 0.5 होगा तो 1 से लेके 20 तक जो वैल्यू लिख रहे थे उनमें किनका मल्टीपल होगा। देखो साढ़े बारह परसेंट आता है पॉइंट वाले, पॉइंट के बाद एक नंबर 5 आता है। इसके अलावा आप लोग वन बाई सिक्सटीन की वैल्यू क्या लिखते थे, 6.25। तो पहले हम लोग चेक करेंगे 12.5 का कितना, ये मल्टीपल तो नहीं है, कितना टाइम्स है, तो 12.5 का 6 टाइम, 12 का 6 टाइम 60 हुआ, 2.5 का और, अ, 2.5 का 6 टाइम्स यहाँ पे रिलेट कर दोगे, तो इस 5 टाइम्स यहाँ रिलेट कर दोगे, तो इसका मतलब ये हुआ यहाँ से 5 टाइम्स हुआ तो ये 5 बाई एट इसकी वैल्यू आ जाएगी ना। तो 5 बाई एट का मतलब 8 में 5 क्या है, बॉयज है, यही हुआ ना। 8 होल को प्रेजेंट किया तो 8 में 5 बॉयज हैं, जैसे 8 टोटल स्टूडेंट हैं उनमें 5 बॉयज हैं, रिमेनिंग गर्ल्स हैं। तो इसका मतलब हुआ अगर 8 में 5 बॉयज हैं, it means ये हुआ 3 क्या होंगे, गर्ल्स होंगे ना, यानी 8 में 3 गर्ल्स होंगी। तो ये डायरेक्ट भी कर सकते थे, तो 8 में 3 गर्ल्स थे और 5 बॉयज थे, इंटू 100 से मल्टीप्लाई करो, देखो तो भी 60% आ जाएगा। तो ये रेशियो में कन्वर्जन हो गया। तो आप लोग हमेशा देखोगे यानी परसेंटेज की वैल्यू को आप लोग रेशियो में कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन अभी हम लोग परसेंटेज पढ़ रहे हैं तो कोशिश करेंगे सारे डेटा को 100 के फॉर्म में कनेक्ट करें, जो टिपिकल होगा उसे हम लोग रेशियो के फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे, अदरवाइज सारे 100 को लेट करके करेंगे। देखिए 100 और रेशियो में सिर्फ ये डिफरेंस है कि 100 का जो लीस्ट फॉर्म है यानी जो सिंपलेस्ट फॉर्म है वो रेशियो में कन्वर्ट हो जाता है, और 100 से कभी-कभी क्वेश्चन कैलकुलेशन में आसान बनते हैं और रेशियो से थोड़ा टफ वाले क्वेश्चन आसान बनते हैं। ओके, परसेंटेज में ये कंफर्म हो गया, आप लोग परसेंटेज वाले कंपैरिजन वाले को कैसे रिलेट करोगे। नेक्स्ट देखोगे क्वेश्चन नंबर 8। अभी सारे कंपैरिजन परसेंटेज वाले ही हैं, सिर्फ आप लोगों को कॉन्सेप्ट अलग-अलग वे में समझना है। देखिए नेक्स्ट क्या रहा, the population of a town is seven lakh twenty five thousand five hundred, the ratio of total men and women is thirteen ratio twelve. Men और वुमेन का रेशियो दिया, 25% of total population are children, then find the number of children is what percentage of total men and women together. अगर आप लोग क्वेश्चन को प्रॉपर रीड किए होंगे तो ये कह रहा कि एक टाउन की टोटल मान लो पॉपुलेशन दिया है, उनमें मेन की बात की जा रही है, वोमेन की बात की जा रही है और चिल्ड्रन की बात की जा रही है। यानी टोटल पॉपुलेशन को कितने पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट किया गया? थ्री पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट किया गया। यानी कुछ मेल होंगे, कुछ फीमेल होंगे और कुछ चिल्ड्रन होंगे। तो इसका मतलब हुआ कि पॉपुलेशन मेल, फीमेल और चिल्ड्रन का सम 100% आना चाहिए। तो सबसे पहले ये समझिए कंपैरिजन किससे किया जा रहा है, क्योंकि उसको हम लोग समझ रहे हैं और फिर डेटा पर आते हैं। कंपैरिजन कह रहा है कि द नंबर ऑफ चिल्ड्रन, यानी बच्चों की संख्या ना, द नंबर ऑफ चिल्ड्रन बच्चों की संख्या is what percentage of men and women together, यही कह रहा ना, यानी बच्चों की संख्या पुरुष और महिला की कुल संख्या का कितना प्रतिशत है। ठीक है, बच्चों की संख्या पुरुष और महिला की संख्या का कितना प्रतिशत है। तो अभी हम आप लोगों से ये डिस्कस किए थे, अभी जो कंपैरिजन परसेंटेज में seven lakh twenty five thousand five hundred total population है, इनमें मेन, वोमेन एंड चिल्ड्रन है। तो यहाँ क्वेश्चन ये करा कि टोटल पॉपुलेशन का 25% चिल्ड्रन है, मतलब जितनी जनसंख्या उसका 25% चिल्ड्रन है। तो इसका मतलब अगर नंबर आप लोगों को फाइंड करना होगा तो seven lakh twenty five thousand five hundred का 25% निकालोगे, चिल्ड्रन का नंबर आ जाएगा। क्लियर है? अब इसके बाद अगर 25 चिल्ड्रन होंगे, बाकी जो बचेंगे मेन और वोमेन होंगे। इसका मतलब है कि मेन और वोमेन दोनों मिलाकर कितने होंगे? 75% होंगे। क्लियर हो गया ये? अच्छा, ये ध्यान दो कि अभी हमने कहा था कि अगर डेटा जो है परसेंटेज के फॉर्म में गिवन है और वो आपस में कनेक्टेड है तो डायरेक्टली यूज कर लोगे। जैसे चिल्ड्रन कितने हैं 25% 100 में और 75% मेन और वोमेन मिलाकर होंगे। तो अगर आप लोग चिल्ड्रन का नंबर चाहिए तो आप लोग क्या करते, seven lakh twenty five thousand five hundred का 25%, मेन और वोमेन एक साथ चाहिए तो seven lakh twenty five thousand का 75%। कहने का मतलब है कि नंबर तो वैसे निकलता, ये जो रेशियो दिया है 13 रेशियो 12 मेन और वोमेन का रेशियो, जब हमें मेन का नंबर इंडिविजुअल और वोमेन का नंबर इंडिविजुअल निकालना ही नहीं है तो क्यों नंबर हम फाइंड करेंगे? जो हमें डेटा चाहिए वो ध्यान देंगे कि कैसे हमें कनेक्ट हो जा रहा है, कैसे रिलेट कर सकते हैं, तो रिलेट कर दो। यानी 25% चिल्ड्रन, 75 मेन और वोमेन, कितना परसेंटेज है, ये कैंसिल आउट हुआ, 25 थ्री जा 33.33। देखो ये एक लाइन का आंसर था, यानी ओरल जो माइंड में होंगे कि अच्छा 25% चिल्ड्रन है तो यानी 75% मेन और वोमेन होंगे। तो मेन और वोमेन का नंबर अगर निकालना हो तो निकालते, फिर मेन और वोमेन में डिस्ट्रीब्यूशन करते। लेकिन हमें क्वेश्चन आसान दे दिया गया कि चिल्ड्रन, मेन और वोमेन एक साथ कितना परसेंटेज है, तो डायरेक्टली आप लोग कनेक्ट कर सकते हो। तो आई होप ये सभी को समझ में आ रहा कि डेटा अगर परसेंटेज के फॉर्म में है, हमने दो क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं परसेंटेज के फॉर्म में और वैल्यू के फॉर्म में, तो डायरेक्ट कनेक्ट करोगे। ये परसेंटेज का उसी में नहीं, मैक्सिमम टॉपिक में कनेक्ट करोगे। क्वेश्चंस का पैटर्न अलग अलग हो सकता है, लेकिन कंपैरिजन वाले किन से करना ये समझना है। ओके, नेक्स्ट देखोगे आप लोग, हाँ ये भी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग देखोगे ये एसएससी में एक बार आ चुका क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन आया है, ये आसपास 2018 के आसपास आया होगा। देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, in a town consisting of three locality P, Q and R, okay, यानी थ्री लोकेलिटी कितनी है, एक लोकेलिटी पी है, एक लोकेलिटी क्यू है एंड एक लोकेलिटी आर है। The population of locality P Q R यानी ratio of population of three locality is nine ratio eight ratio three. इसका मतलब P की पॉपुलेशन 8, Q, अ, P की पॉपुलेशन 9, Q कितना 8 और R कितना 3, यानी 9, 8 और 3। तो हम ये भी बोल सकते हैं रेशियो दिया है, रेशियो का मतलब हुआ कि अगर हम ये 9 लाख लेट करते, 8 लाख लेट करते, 3 लाख लेट करते, तो जीरोज आपस में कॉमन होता है, ये भी मान सकते हो, या ये थाउजेंड्स के फॉर्म में होता 90,000, 80,000, 3,000, ये भी बोल सकते हो। तो कहने का मतलब हुआ कि आप लोग रेशियो मीन्स हुआ कि किसी भी वैल्यू से मल्टीप्लाई करोगे, अगर सब में वही मल्टीप्लाई करोगे, रेशियो ऑलवेज कभी चेंज नहीं होता है। ओके, नेक्स्ट क्या रहा, फाइनली जो क्वेश्चन पे आते हैं, P 80% people are literate, ठीक है, यानी लिटरेट का मतलब यानी पी में 80% लोग क्या हैं, साक्षर हैं, ठीक है, and Q 30% of people are illiterate, यानी क्यू की बात करो तो क्यू में 30% लोग निरक्षर हैं, क्लियर। एंड आर की अगर बात करो 90% पीपल लोकेलिटी आर इज साक्षर, यानी लिटरेट है, तो उस शहर का प्रतिशत साक्षरता का पता लगे। प्रतिशत साक्षरता का मतलब लिटरेसी परसेंटेज आप लोग फाइंड करना। देखिए क्वेश्चन कंप्लीट पढ़ने के बाद हमें फाइनल जो सॉल्व करना है वो कंपैरिजन ही तो करना है। कह रहा है कि बताइए पी में, क्यू में और आर में तीन अलग-अलग लोकेलिटीज हैं और तीनों में लिटरेट और इलिटरेट टर्म्स दिया गया है, यानी पी में कुछ लोग साक्षर हैं, कुछ लोग निरक्षर हैं, वैसे क्यू में साक्षर निरक्षर, आर में। तो कह रहा पूरे टाउन पी क्यू आर की लोकेलिटी में कितने परसेंट लोग साक्षर, यानी एक साथ कंबाइंड में कहा जा रहा है। तो इसका मतलब आप लोग क्या समझना है कि पी क्यू आर परसेंटेज क्या करा, यानी पी में, क्यू में और आर में जितनी पॉपुलेशन है टोटल पी क्यू आर की, यानी टोटल पॉपुलेशन, ठीक है ना, टोटल पॉपुलेशन में पी में और क्यू में और आर में जितने लिटरेट हैं, यानी जितने लोग साक्षर हैं, तो वो कितने परसेंटेज हैं। देखिए फॉर्मूला अगर बनाओगे तो यहाँ डायरेक्ट आपस में कंपैरिजन ना करके ऐसे कर रहा है कि जो कितने परसेंट लोग साक्षर हैं, तो कितने परसेंट लोग साक्षर हैं यानी आउट ऑफ हिडन फॉर्म में है, तो किसका, यानी टोटल पॉपुलेशन का, यानी पी क्यू आर तीनों के लोकेलिटी की कुल जनसंख्या कितनी है, उसमें पी क्यू और आर की लिटरेट जनसंख्या कितनी है, वो आप लोगों को न्यूमरेटर में लिखना है।
अच्छा ये ध्यान दीजिएगा, पी क्यू और आर की जो पॉपुलेशन है वो रेशियो के फॉर्म में दिया है, यानी पी क्यू आर की पॉपुलेशन एक्चुअल फॉर्म में नहीं दिया, पी क्यू आर की पॉपुलेशन रेशियो के फॉर्म में दिया है। तो इसका मतलब पी क्यू आर की पॉपुलेशन जो, अ, साक्षर और निरक्षर है, यानी लिटरेट और इलिटरेट है, वो भी रेशियो के फॉर्म में यहाँ हमें लिखना होगा, तभी आंसर आएगा। अच्छा ओके, देखो क्वेश्चन देखोगे, पी में 9, क्यू में 8 और आर में 3। तो एक तो ये हुआ कि आप लोग 9 8 3 रेशियो को चेंज कर सकते हो, इसको 900, 800, 300 ऐसे बना लो। तो इससे क्या होगा कि इनमें जो लिटरेट इलिटरेट होंगे निकालने में आसान होगा। अदरवाइज इसको अभी फिलहाल हम ऐसे रहने देते हैं ना, ऐसे समझिएगा। देखो आप लोग पी की बात करो, पी में टोटल पॉपुलेशन कितना 9, ऐसे समझोगे। क्यू की पॉपुलेशन कितना 8 रेशियो, आर की पॉपुलेशन कितना 3 रेशियो। तो कुछ लोग ऐसे भी करेंगे, यहाँ इसके साथ एक्स लगा देंगे, यहाँ एक्स लगा देंगे, यहाँ लगा देंगे, तो एक्चुअल एक्स के फॉर्म में टोटल पॉपुलेशन वो बन जाता है। नहीं भी लगाते क्योंकि रेशियो में कंपेरिजन करना है। तो पी की जो पॉपुलेशन होगा उसमें कितने लिटरेट हैं और कितने इलिटरेट हैं, यानी पी में, लोकलिटी पी में जितनी पॉपुलेशन है उसमें कुछ साक्षर होंगे और निरक्षर होंगे। तो इसका मतलब हमें पॉपुलेशन को लिटरेट और इलिटरेट में डिस्ट्रीब्यूट करना है। क्यू की पॉपुलेशन लिटरेट और इलिटरेट की बात करेंगे और आर की पॉपुलेशन लिटरेट और इलिटरेट, ये लैंग्वेज में हमें दिया है। तो कहने का मतलब यहां से देखोगे आप लोग पी, क्यू और आर की टोटल पॉपुलेशन हमें डिनोमिनेटर में रखना है। पी, क्यू और आर की टोटल पॉपुलेशन किसमें रखना, हमें डिनोमिनेटर में रखना है। तो इसका मतलब आप डायरेक्टली आप लोग ऐसे कर सकते हो, देखिए पी की पॉपुलेशन 9, क्यू की पॉपुलेशन 8, आर की पॉपुलेशन 3, तो 9 प्लस 8 प्लस 3, 9 8 17 प्लस 3 20, यानी यहां से समझिए पी, क्यू और आर की टोटल पॉपुलेशन कितनी हुई रेशियो में 20। जिनको एक्स लेट करना था तो एक्स मान लेते, या 9x, 8x और 3x, यानी 20x हो जाता। तो इसका मतलब एक्स में ऊपर वाला वेरिएशन भी चाहिए, वो रेशियो से रेशियो में को रेशियो का पार्ट निकालोगे तो आ ही जाएगा। तो नेक्स्ट देखो क्या रहा, पी में 80% लोग लिटरेट हैं, इसका मतलब पी की पॉपुलेशन जितनी है उसका 80% लिटरेट है, तो ये समझ जाएंगे इसका मतलब 20% इलिटरेट है। यानी पी में अगर 9 पॉपुलेशन है, 9 का मतलब किसी करोड़ का या लाख का पार्ट हुआ होगा, अगर पी की पॉपुलेशन 9 है तो 9 का 80% लोग लिटरेट हैं, तो आप लोग 9 रेशियो का 80% निकालोगे तो लिटरेट पॉपुलेशन भी रेशियो में आ जाएगा। तो सिर्फ हमें लिटरेट निकालना है तो 9 का 80% यानी 80 बाई 100 करोगे ना, 80 बाई 100 करोगे, जीरो कैंसिल आउट, 9 8 जा 72 और एक डेसिमल लगा दोगे 7.2। इसका मतलब हुआ कि 9 का 80% 7.2 क्या हुआ, लिटरेट हुआ, यहां लिख दो। अच्छा सेम ऐसे यहाँ पे क्यू की अगर बात करो, क्यू कह रहा क्यू का टोटल पॉपुलेशन का 30% इलिटरेट है, ध्यान देना कि 30% इलिटरेट है। इसका मतलब अगर 30% इलिटरेट है तो डेफिनेट कितने परसेंट लिटरेट होंगे, 70%। तो अगर आप लोगों को इलिटरेट चाहिए तो टोटल लोकेलिटी पॉपुलेशन का 30% फाइंड करोगे, और अगर लिटरेट चाहिए तो 70% फाइंड करोगे। हमें लिटरेट चाहिए तो सिंपल आप लोग 8 का सेवेंटी परसेंट फाइंड करो, सेवन एट जो fifty six and five point six हो गया। इसका मतलब हुआ आठ रेशियो में फाइव पॉइंट सिक्स, ये रेशियो के फॉर्म में ही बना, ये क्या है, लिटरेट पॉपुलेशन है लोकेलिटी क्यू में। और आर की बात करो, देखो आर में दिया 90% लोग लिटरेट हैं, तो माइंड में समझे नहीं 10% इलिटरेट होंगे, लेकिन हमें तो लिटरेट वाला फाइंड करना ना, लिटरेट वाला फाइंड करोगे तो 3 का 90% देखो, नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, एक डेसिमल लगा दो, 2.7 हो गया। 3 में 2.7 क्या है, लिटरेट है। तो हमें क्या करना था, देखो न्यूमरेटर में क्या रखना, पी में, क्यू में और आर में टोटल लिटरेट लोग कितने हैं ये रखना है। तो पी में 7.2, क्यू में 5.6 और आर में 2.7, यानी सभी में पी में, क्यू में, आर में लिटरेट अगर आप लोग ऐड करोगे तो कितने हो जाएंगे, 2 6 8 7 15, यानी 5 कैरी 1, यहाँ 8 5 13 2 15, यानी 15.5। इसका मतलब यानी 9 का, 8 का, 3 का, सभी में अगर हम अलग-अलग निकालेंगे लिटरेट लोग कितने हैं, उनका सम कितना होगा, 15.5 होगा। तो इसका मतलब 20 में 15.5, 20 रेशियो में 15.5 तीनों लोकेलिटी में क्या है, लिटरेट यानी साक्षर लोग हैं, उनका परसेंटेज निकालना 100 से मल्टीप्लाई कर दो, सॉल्व कर दो। देखो 25 जा, यहां से, अ, 15, 5 का 75 हुआ, 0.5 का 5 टाइम्स ढाई हुआ, इसका मतलब 77.5% आंसर। देखो मेन ये समझाने का मतलब था, ये ऑप्शन नंबर 1, मेन समझाने का ये मतलब था कि अगर डेटा कोई भी होगा, देखो बेटा ये परसेंटेज का क्वेश्चन तो है, लेकिन परसेंटेज का क्वेश्चन ये सिर्फ परसेंटेज का ही पार्ट नहीं होता। परसेंटेज आप लोग डीआई में भी सॉल्व करते हो, परसेंटेज का यूज हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस में करते हैं। वो क्वेश्चन का वेरिएबल कुछ भी हो, लेकिन हम सिर्फ फोकस कर रहे हैं कि कैसे कंपैरिजन करेंगे। तो अभी तक हम लोगों ने डिस्कस किया, डेटा को अगर परसेंटेज में दिया तो डायरेक्ट परसेंटेज में कंपैरिजन करेंगे। डेटा अगर रेशियो से दिया है, रेशियो को आपस में लिंक करके रेशियो से कंपैरिजन कर सकते हो, ये कह रहे हैं, यानी वैल्यू की जरूरत नहीं होती है तो भी आप लोग सॉल्व कर सकते हो। I hope इसमें किसी को डाउट नहीं होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एक और अच्छा क्वेश्चन है, ये भी सेम कंपैरिजन परसेंटेज का, ये SSC CGL में आया हुआ क्वेश्चन है। देखो आप लोग, अ, प्रैक्टिस सेट देखोगे उसमें ये क्वेश्चन मिल जाएगा। हाँ, ये हो सकता है कि यहाँ एबीसी के प्लेस पर पी क्यू आर हो सकता है। समझिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत इजी क्वेश्चन भी है, बस लैंग्वेज आप लोग समझना है। इन अ फैक्ट्री, एक कारखाने में तीन प्रकार की मशीनें दिया, ए बी एंड सी, जो टोटल कुल उत्पाद का यानी टोटल प्रोडक्शन का 25, 35 एंड 40% प्रोड्यूस करती हैं। कहने का मतलब एक कारखाना, उसमें तीन टाइप की मशीनें हैं, मान लो पी टाइप हुआ, क्यू टाइप हुआ एंड आर टाइप हुआ। तो टोटल प्रोडक्शन का पी ने 25% किया, क्यू ने 35, आर ने 40% किया, है कि नहीं। अब आगे करा कि, अ, पी क्यू नहीं, एबीसी के फॉर्म में दिया था ना, हमने कहा कि हो सकता पी क्यू आर के फॉर्म में आ भी सकता, फिलहाल एबीसी के फॉर्म में है। तो कह रहा कि ए की बात करो, ए में टू, टू परसेंट, बी का फोर परसेंट और सी का कितना फाइव परसेंट। ए का टू परसेंट, बी का फोर परसेंट और सी का कितना फाइव परसेंट। ये डिफेक्टिव यानी दोषपूर्ण है ना, ये डिफेक्टिव प्रोडक्शन है।
तो कह रहा है कि फाइंड, यहाँ ध्यान देगा, what is the percentage of non defective products, यानी गैर दोषपूर्ण उत्पादों का प्रतिशत। तो आप लोग बताओ, एक कारखाने में तीन मशीनें हैं, तीन टाइप की मशीनें हैं, पी क्यू आर, वो कुछ यूनिट अलग-अलग प्रोड्यूस करती हैं। तो पी ने जो प्रोड्यूस किया, जो उत्पाद किया, उसमें कुछ खराब हो गया, वो परसेंटेज में भी दिया कितना, दो परसेंट, और क्यू ने जो प्रोड्यूस किया उसका कितना, फोर परसेंट खराब हो गया, दोषपूर्ण हो गया, वो नहीं आप लोग काउंट करोगे, निगलेक्ट कर दोगे। वैसे सेम आप लोग आर की बात करो, उसमें फाइव परसेंट क्या है, दोषपूर्ण है, तो परसेंटेज दोषपूर्ण। इसके पहले वाला समझिए, वैसे सेम क्वेश्चन ये भी है। तो अगर आप लोगों को यहाँ पे ये निकालना कि नॉन डिफेक्टिव निकालना ना, परसेंटेज या नॉन डिफेक्टिव निकालना है ना, तो इसका मतलब ये हुआ कि भाई परसेंटेज नॉन डिफेक्टिव जो टोटल प्रोडक्शन हुआ था उनमें कितना नॉन डिफेक्टिव का मतलब गैर दोषपूर्ण कितने हैं। भाई total production P Q R ने किया था, मशीन पी ने किया था और क्यू ने किया था, आर ने किया था। Total production P Q R ने जितना किया था उसमें पी क्यू आर ने कुल कितना नॉन डिफेक्टिव, यानी पी क्यू आर ने कितना नॉन डिफेक्टिव किया था, यही कह रहे हैं ना, और इंटू हंड्रेड। तो ये जो आप लोग कंपैरिजन वाला कॉन्सेप्ट है इसको कैसे अप्लाई करोगे यहाँ कि कुल पी क्यू आर के प्रोडक्शन का कितना परसेंट गैर दोषपूर्ण है यानी नॉन डिफेक्टिव है, ये आप लोगों को बताना है। तो यानी total non defective upon total production into hundred ये लिखना है। तो अब आप लोग देखो ये कह रहा है कि टोटल प्रोडक्शन कितना है, एबीसी ने, अच्छा कंफ्यूजन बार बार हो रहा है ना, हमने पी लिख दिया, यहाँ एबीसी है बेटा, देखो एबीसी है ना, यहाँ एबीसी है, ए यहाँ बी यहाँ सी, मतलब टोटल प्रोडक्शन किसका, ए बी और सी का, और टोटल जो है जो नॉन डिफेक्टिव है वो किसका, ए बी सी का नहीं, वो पी क्यू आर का नहीं, ए बी सी का है ना, यहाँ ए बी सी लिख दोगे, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा कि हमें सॉल्व कैसे करना है। टोटल प्रोडक्शन मान लीजिए जो भी था उसका कह रहा है कि 25 परसेंट, यहाँ अगर ए की बात करो कितना 25 परसेंट, ठीक है, और बी की बात करो कितना गिवन है 35 परसेंट, अच्छा सी की बात करोगे 40 परसेंट, तो ए बी और सी कुल प्रोडक्शन का ए 25 परसेंट, बी 35, सी 40, तो कुल मिलाकर ये कितना हुआ, यानी 100 हो गया ना, 25 35 60 और 40 कितना 100। इसका मतलब यानी अगर 100 यूनिट प्रोडक्ट होगा, टोटल प्रोडक्शन अगर 100 यूनिट होगा तो उसका 25 यूनिट है, चाहे आप लोग ऐसे परसेंटेज लगा के समझो चाहे ऐसे समझो, उसका 25 यूनिट कौन करेगा, पी करेगा, क्लियर है, और सॉरी ए करेगा, और 35 यूनिट कौन करेगा, बी करेगा, 40 यूनिट कौन करेगा, सी करेगा। यानी 100 यूनिट टोटल प्रोडक्शन हुआ, उनमें पी ने 25 यूनिट, ए ने 25 यूनिट, बी ने 35 यूनिट और सी ने 40 यूनिट प्रोड्यूस किया।
तो आप लोग बताओ टोटल प्रोडक्शन कितना है, ये क्लियर हो गया 100, उसमें ये ये सम करोगे कुल 100 प्रोडक्शन हो गया। देखो यहाँ रिलेट किया है, इंटू 100 करोगे, कहने का मतलब हुआ यहाँ हमें क्या चाहिए, नॉन डिफेक्टिव प्रोडक्शन ऑफ, आ, कारखाने में P Q, A B and C machine ना। तो आप लोग क्या करना, दिस ये कैंसिल कर दोगे ना, तो कहने का मतलब यहाँ जो वैल्यू आएगा तो अपने आप में जो भी वैल्यू आएगा वो ए बी सी का नॉन डिफेक्टिव ही आएगा, क्योंकि जब टोटल 100 है और यहाँ 100 से कंपेरिजन करना है तो वैसे कट गया। तो आप लोग देखिए यहाँ से कैसे कनेक्ट करेंगे। 25 यूनिट में पी ने डिफेक्टिव एंड नॉन डिफेक्टिव, यानी पी ने जो प्रोड्यूस किया कुल में 25 यूनिट पी ने किया, उसमें कुछ खराब हो गए यानी दोषपूर्ण, और कुछ जो है नॉन डिफेक्टिव यानी गैर दोषपूर्ण। क्यू ने यानी, अ, जितने बी ने किया, बी का कितना दिया गया है यहाँ टू, अच्छा बी का जितना कितना परसेंटेज, कुछ परसेंटेज डिफेक्टिव और कुछ नॉन डिफेक्टिव। आज सी की अगर हम बात करो, सी का कुछ डिफेक्टिव और कुछ नॉन डिफेक्टिव, यही है ना नॉन डिफेक्टिव। यहां से अभी आप लोग गिवन है तो जो ए ने प्रोड्यूस किया मशीन ए ने, उसका 2% क्या है, डिफेक्टिव है, इसका मतलब 98 नॉन डिफेक्टिव है। अच्छा बी ने जो प्रोड्यूस किया इसका कितना आप लोग क्लियर है, 4% डिफेक्टिव है, इसका मतलब 96 नॉन डिफेक्टिव है। सी ने जो प्रोड्यूस किया उसका 5% क्या है, डिफेक्टिव है, यानी 95% क्या है, नॉन डिफेक्टिव है। तो एक चीज आप लोग ध्यान रखिए कि अब आप लोग पास ऑप्शन है, हमें क्या निकालना है, नॉन डिफेक्टिव निकालना है। तो ये तरीका हो सकता है भाई ए का जितना प्रोडक्शन है 25 यूनिट प्रोड्यूस किया उसका 98% निकाल लोगे तो ए ने कितना नॉन डिफेक्टिव यानी गैर दोषपूर्ण, दोषपूर्ण हटा दिया गैर दोषपूर्ण निकाल लो। बी ने 35 यूनिट प्रोड्यूस किया उसका 96% क्या गैर दोषपूर्ण यानी बी का 96% निकाल लोगे। और मशीन सी ने जितना प्रोड्यूस किया 40, तो 40 का 95% गैर दोषपूर्ण ये निकाल लोगे। लेकिन देखो आप लोग 25 का 98% और 35 का 96% और 40 का 95%, थोड़ा कैलकुलेशन टफ हो गया। तो एक ये भी हो सकता ना कि हम सिर्फ डिफेक्टिव सबका निकाल लें, भाई ए बी सी ने कितना डिफेक्टिव प्रोडक्शन किया है वो सबका निकाल लें, तो ए ने बी ने और सी ने सबका डिफेक्टिव निकाल लिया, अब बाकी कुल प्रोडक्शन में जो बचेगा वो गैर दोषपूर्ण बचेगा। इससे क्या हो जाएगा कि हमारा कैलकुलेशन भी आसान हो जाएगा और क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाएगा। ओके देखिए यहां से 25 का 2%, 25 यूनिट का 2% का मतलब 2 बाई हंड्रेड करोगे ना तो 25 गुना 50 हुआ और एक डेसिमल लगा दो यानी पॉइंट फाइव यूनिट। ये समझ सकते हो कि आप लोग 25 का अगर 2% निकालोगे यानी आधा यूनिट क्या है, दोषपूर्ण है। तो अगर आप लोग 25 का 98 निकालोगे कितना आएगा, 24.5। देखिए वैसे भी 25 में से 0.5 घटाओगे 24.5 आता, लेकिन अब 25 को 98 से मल्टीप्लाई करते कॉम्प्लिकेटेड हो जाता ना, हमें जरूरत ही नहीं अभी।
35 का 4 परसेंट निकालो आप लोग, 4 परसेंट का मतलब 35 इंटू फोर एक सौ चालीस और बाईस सौ का मतलब एक जीरो कैंसिल आउट हुआ, एक डेसिमल लग गया। तो 35 का 4 परसेंट कितना हुआ कि 1.4 हुआ, ये ध्यान रखिएगा, 35 का 4 परसेंट वन पॉइंट फोर, यानी जो बी ने, अ, प्रोड्यूस किया है उसका कितना 1.4 क्या है, डिफेक्टिव है। अच्छा, अगेन सी की अगर बात करो, यानी 40 का अगर आप लोग पांच परसेंट, फाइव परसेंट निकालोगे, देखो चार पंचे बीस, दो सौ बटा सौ का मतलब दो परसेंट, यानी इसका मतलब 2 यूनिट क्या हुआ, सी ने प्रोड्यू-, अ, किया, 2 स्पून प्रोड्यूस किया। तो आप लोगों को यह पता हो गया कि ए ने 25 यूनिट प्रोड्यूस किया था, उसका आधा यूनिट क्या हुआ, खराब हुआ, 2 स्पून था। बी ने 35 किया था, 1.4 खराब हुआ। सी ने 40 किया था, उसका 2 खराब हुआ। इसका मतलब टोटल ए, बी और सी का जो प्रोडक्शन का टोटल कितना 3.9, यानी 0.5, 1.4, 2 पॉइंट कितना 2.4 हुआ, प्लस, अ, 2 पॉइंट यहाँ 1.9 हुआ, प्लस 2 3.9, यानी 3.9 यूनिट क्या हुआ, दोषपूर्ण है। तो आप लोग बताओ, अगर ए बी सी ने 100 यूनिट प्रोडक्शन किया है, उसमें 3.9 यूनिट क्या है, वो दोषपूर्ण प्रोडक्शन किया तीनों मिलाकर, तो कितने जो है, कितने गैर दोषपूर्ण है, तो 100 में से 3.9 अगर घटाओगे तो क्या आ जाएगा, 96.1 ही तो आएगा, ये तो पहले कैंसिल था, इसका मतलब जो आंसर आएगा वही यहाँ आंसर था 96.1 ये आंसर। देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा समझने में टाइम लगा है, बहुत आसान, सिंपल आप लोग करते कि ए बी और सी का ए 25 यूनिट, बी 35 यूनिट, सी कितना 40 यूनिट। ए का 2% निकालो, ए का जो प्रोडक्शन का जो कारखाना में ए मशीन प्रोड्यूस करती है उसका दोषपूर्ण, बी का यानी 35 का 4%, बी का दोषपूर्ण, सी का दोषपूर्ण, तीनों दोषपूर्ण निकाल दोगे, जो बचेगा नॉन दोषपूर्ण, यानी गैर, अ, ये बोल सकते हो गैर, या जो लिखा गया गैर दोषपूर्ण आ जाएगा, या जो है आप लोग नॉन डिफेक्टिव बोल सकते हो। I hope ये सारे क्वेश्चंस क्या अभी तक थे, जितने हम लोग 4 टू 5 क्वेश्चंस अभी पढ़ रहे हैं, सब कंपैरिजन परसेंटेज थे। कुछ तो डायरेक्टली आपस में कंपैरिजन करना था और कुछ कंपैरिजन आपस में हिडन फॉर्म में था। तो हमें ये समझना होगा सभी चैप्टर्स में जब भी कंपैरिजन परसेंटेज करें तो किससे तुलना करना वो नीचे रखोगे, और वो तुलना करने वाली वैल्यू परसेंटेज रेशियो इन सब में होगा या वैल्यू के फॉर्म में होगा तो डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं। I hope इसमें अब किसी को डाउट नहीं होना चाहिए। तो इतने सारे क्वेश्चंस अभी हम लोग कंपैरिजन वाले परसेंटेज था। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखिए, ये सब आसान कॉन्सेप्ट थे, इजी वे में समझ सकते थे, लेकिन इसका यूज सिर्फ परसेंटेज ही सॉल्व करना मोटो नहीं है। आप लोग इन्हीं सब का यूज आप लोग देखिएगा, अगर समझोगे तो डीआई में, परसेंट प्रॉफिट एंड लॉस में, एसआईसीआई में, सब में इनका यूज करोगे तो हमें जो टर्म्स है, कंपैरिजन करने का तरीका है, वो अच्छे से समझ में आना चाहिए कि कितने तरीके से हम कंपैरिजन कर सकते हैं। चलिए आइए हम लोग सेकंड देखते हैं, परसेंटेज चेंज, यानी इसको हम बोलते हैं प्रतिशत परिवर्तन। प्रतिशत परिवर्तन का मतलब हुआ कि जैसे एक डेटा दिया है और दूसरा डेटा दिया, दोनों में आपस में कितना चेंज हुआ। तो यहां भी देखिएगा, पहले कंपैरिजन करते थे सिमिलर यूनिट में, वैसे यहां भी ध्यान देंगे कि जैसे मान लो हम कोई वैल्यू 200 है, दूसरी वैल्यू यहाँ 500 है। तो हमेशा जो प्रतिशत चेंज होगा ये भी इसका यूनिट सेम होना चाहिए। अगर हमने कहा ये 200 वैल्यू, ये 500 वैल्यू, बिल्कुल इनमें आपस में कितना चेंज हुआ निकाल सकते हो। लेकिन अगर हम बोलते 200 ईयर हुआ और ये इतना लाख टन हुआ, यानी कोई वेट है, क्या बता सकते हो? नहीं। कहने का मतलब जब चेंज होगा ये भी हमेशा सिमिलर यूनिट में होगा। तो अभी फिलहाल हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे एक्स और वाई दो वेरिएबल लेते हैं। हम किसकी बात करें, प्रतिशत परिवर्तन की बात कर रहे हैं ना। तो प्रतिशत परिवर्तन में दो कॉन्सेप्ट बनेंगे कि जैसे प्रतिशत परिवर्तन का मतलब परसेंटेज चेंज। तो पहले शायद आप लोग सभी लोग फॉर्मूला ऐसे पढ़ते होंगे ना, प्रतिशत चेंज का मतलब हुआ कि चेंज कितना हुआ। अब change upon initial value, initial value का मतलब प्रारंभिक मान, प्रारंभ से कितना चेंज हुआ और इंटू हंड्रेड वो परसेंटेज में कन्वर्ट किया। यानी प्रतिशत परिवर्तन का मतलब हुआ कि कितना परिवर्तन, कितना चेंज हुआ। अब चेंज वो क्या हुआ, इंक्रीज के फॉर्म में हो सकता है, बढ़ने के फॉर्म में, या डिक्रीज यानी घटने के फॉर्म में, अपॉन इनिशियल यानी प्रारंभिक मान से इंटू हंड्रेड। इनका यूज अलग अलग कॉन्सेप्ट में हम लोग करेंगे। तो सबसे पहले समझिएगा परसेंटेज चेंज का यूज हम लोग इंक्रीज और डिक्रीज फॉर्म में, पहले इंक्रीज फॉर्म में करते हैं। जैसे ग्राफिकल देखोगे, एक ऐसे हम ग्राफ बनाते हैं। देखिए ये अगर हम डेटा लेट कर लें, ये डेटा ए है, ठीक है। दूसरा सेम ऐसे इसी के वेरिएबल, ये बार ग्राफ का साइन होता है, ये वी है, ठीक है, ये पूरा मान बी है। अब ए और बी किसी भी चीज को शो करा सकते हैं। मान लो ए और बी किसी का एज हो, या जो है अलग-अलग सिटीज का पॉपुलेशन हो, या अलग-अलग किसी के मार्क्स हो, कुछ भी हम यहाँ प्रेजेंट करा सकते हैं। उनमें फॉर्मूला कैसे कनेक्ट करेंगे। देखिए ए और बी आप लोग क्लियर है, आप लोग बताइए बी ए से मोर देन है कि लेस देन है, यानी बी आप लोग क्लियर है, बी ए से क्या है, ज्यादा है। तो यहाँ जो परसेंटेज वाला फॉर्मूला बनेगा, हम ये बोल सकते हैं परसेंटेज चेंज में प्रतिशत वृद्धि की बात करें, परसेंटेज इंक्रीज की बात करें, तो इंक्रीज वाला टर्म्स कैसे होगा, यानी बी ए से ज्यादा है, यानी बी ए से कितने परसेंटेज इंक्रीज है। इसी को आप लोग लैंग्वेज में क्या बोलते हैं, मोर बोलते हैं, यानी B is what percentage more than A, है कि नहीं। बी पूरा डेटा, ये पूरा डेटा, तो ए और बी अगर हम माने तो ये तो बोलेंगे ना बी ए से कितना परसेंटेज ज्यादा है, तो ऐसे बना सकते हो। तो इसी को आप लोग क्या बोलते हैं, प्रतिशत वृद्धि बोलते हैं ना, प्रतिशत परिवर्तन भी इसी को बोलते हो, परसेंटेज चेंज भी इसी को बोलते हो ना। अब चेंज का मतलब ये हुआ कि बी में ए से चेंज हम निकाल रहे हैं, इसका मतलब बी ए से ज्यादा है, तो प्रतिशत वृद्धि वाले यानी परसेंटेज इंक्रीज वाला टर्म्स बनेगा। तो यहां से देखोगे कि बी ए से कितना ज्यादा, जिससे ज्यादा यानी ए से ज्यादा ना, तो बेस वैल्यू ए होगा भाई, बी ए से ज्यादा तो ए हमेशा नीचे, कितना ज्यादा यानी आप लोग टोटल इनमें से बी में से ए लेस कर दो तो यही तो ज्यादा होगा। देखो वैसे भी ग्राफ सेम दिख रहा है, यही वैल्यू ज्यादा है, तो ये कैसे आएगा यहाँ वेरिएबल के फॉर्म में, तो b minus A into hundred. तो एक तो ये बन गया। अगर आप लोग कहा जाए कि दो डेटा दिए हैं, दूसरा पहले से कितना मोर देन है, तो परसेंटेज मोर देन का मतलब कितना मोर देन है यानी ज्यादा कितना है, अपॉन किससे, इंटू हंड्रेड। तो आ, देखो अगर हम वैल्यू लेते हैं, मान लो हम ये बोल दें कि ए वैल्यू 300 है ना, ये थ्री हंड्रेड है और बी वैल्यू हम बोल दें फाइव हंड्रेड है, ठीक है। अभी तक हमने ए और बी वेरिएबल लिखा था, वो फॉर्मूला परसेंटेज इंक्रीज का बनाया था चेंज वाले फॉर्म में। अब अगर हम बोल दें कि जो ए और बी डेटा है वो ऐसे वैल्यू के फॉर्म में 300 और 500 के फॉर्म में है, तो ये कह देगा कि थ्री हंड्रेड मान लो ए है और बी कितना 500 है, तो क्वेश्चन कैसे बनेगा, B is what percentage more than A, B A से कितना प्रतिशत ज्यादा है, तो क्या करोगे भाई, बी ए से कितना प्रतिशत ज्यादा है, यानी 500 300 से कितना ज्यादा है 200, यहां लिखोगे किससे 300 से इंटू हंड्रेड, सॉल्व कर दो, दो बटा तीन की वैल्यू कितना आएगा 66.66, यहाँ पे आंसर आ जाएगा। तो ये ध्यान देना है कि परसेंटेज वृद्धि का मतलब कितना ज्यादा, यानी कितना वृद्धि हुई अपॉन किससे इंटू हंड्रेड। ये आप लोग फॉर्मूले के फॉर्म में ले सकते हो या लैंग्वेज के फॉर्म में ले सकते हो, ये समझना। हाँ, एक चीज ध्यान देना है कि अभी हम जो बार-बार यहाँ कंपैरिजन परसेंटेज में इतने फोर टू फाइव क्वेश्चंस करा रहे हैं कि हमने लिखा रेशियो के फॉर्म में कंपैरिजन कर सकते हैं या परसेंटेज के फॉर्म में, वैल्यू के फॉर्म में, सेम यहाँ भी ध्यान दीजिएगा। हमेशा देखिएगा अगर आप लोग क्या करोगे वैल्यू के फॉर्म में या परसेंटेज के फॉर्म में या रेशियो के फॉर्म में, रेशियो के फॉर्म में दिया होगा तो भी आप लोग इंक्रीज और डिक्रीज निकाल सकते हो, लेकिन सबसे आसान है जितने डेटा दिए होंगे हमेशा ट्राई करिएगा उनका रेशियो अगर फॉर्म हमें मिल जाता है तो कहीं ना कहीं कैलकुलेशन भी आसान हो जाएगा और इजी वे में आंसर भी आ जाएगा। जैसे ये कह रहे हैं देखो ये 300 500 था तो हमने इनका रेशियो निकाला ए और बी का 3 और 5 निकाल सकते हैं, मतलब जो 300 500 था रेशियो में 3 रेशियो 5 आ गया। अभी तक पहला क्वेश्चन था कि 500 300 से कितना मोर देन, तो आंसर कितना आ रहा था 66.66 आ रहा था ना। ये भी यहां से भी आंसर ये आएगा कि 5 3 से कितना ज्यादा है 2, किससे 3 से इंटू हंड्रेड। दो बटा तीन की वैल्यू भी आप लोग कंफर्म है, देखो दो बटा तीन यानी एक बटा तीन इंटू हंड्रेड यानी एक बटा तीन की परसेंटेज वैल्यू तैंतीस दशमलव तीन तीन और दो बटा तीन का मतलब डबल छाछठ से दो बटा तीन, तो वो भी इसकी वैल्यू हो जाएगी। कहने का मतलब हमेशा जो है जब इंक्रीज डिक्रीज परसेंटेज सॉल्व करोगे, अभी हम इंक्रीज की बात कर रहे हैं, तो कोशिश करो जो हमारा वेरिएबल है वो अगर रेशियो के फॉर्म में आ जाए तो कहीं ना कहीं बहुत आसान है। तो आप लोग रेशियो के फॉर्म में भी, वैल्यू के फॉर्म में भी और परसेंटेज में डायरेक्ट कंपैरिजन कर सकते हो, बट सबसे इजी होता है रेशियो, ध्यान दीजिएगा। तो रेशियो, जिनको रेशियो आपस में कन्वर्ट करने में डाउट है तो डेटा को आप लोग ए और बी को एक्सपेंड फॉर्म में लिखो, ए और बी को एक्सपेंड फॉर्म में लिखो और फिर उसके बाद यहाँ पे लीस्ट फॉर्म में लिखने के बाद कंपैरिजन करो तो भी आ जाएगा। तो ये सभी को समझ में आ गया बेटा कि कैसे इंक्रीज परसेंटेज होगा, फॉर्मूला कैसे रिलेट करेंगे। ओके चलिए नेक्स्ट देखोगे, इसी में हम लोग डिक्रीज परसेंट देखते हैं, इसी को जस्ट हम रिवर्स बना देते हैं ना, जस्ट रिवर्स ऐसे बना देते हैं दिस, ये अब इसको बी मान लो, उल्टा कर दो ना अभी जो आप लिखे थे, और इसको आप लोग ए मान लो।
ये ए मान ले। देखिए एक फॉर्मूला क्लियर है, लेकिन उस फॉर्मूले को बार बार हम क्लेरिफाई कर रहे हैं कि ये डाउट आप लोगों को ना हो कभी कि परसेंटेज वृद्धि क्या, किससे वृद्धि हो किससे कमी, वो डाउट ना हो। देखो दो वैल्यू है बी और ए, तो अब हम यहाँ पे कह रहे हैं कि ए बी से कम है ना, हम इसकी बात कर रहे हैं ए बी से कम है, तो यहाँ परसेंटेज लेस की बात कर रहे हैं, प्रतिशत कमी की बात कर रहे हैं ना। दूसरा परसेंटेज डिक्रीज की बात कर रहे हैं, इसको डिक्रीज को भी कमी बोलते हैं, या हम प्रतिशत परिवर्तन का मतलब कमी वाले फॉर्म में ना, प्रतिशत परिवर्तन परसेंटेज चेंज कमी वाले फॉर्म में। तो ये सब फॉर्मूला कैसे अप्लाई करेंगे देखोगे। अब देखो क्वेश्चन ये बन रहा कि दूसरा डेटा पहले से कंपैरिजन कर रहे हैं, यानी ए बी से कितना परसेंटेज कम है, जाहिर सी बात है ए बी से कम है, तो ए बी से तो किससे कम है, बी से, मतलब बी से कमी हमेशा ज्यादा वाले वैल्यूज होगी, तो यहाँ ज्यादा वाला रखोगे, ठीक है। और कितना कम है क्लियर है, पूरे में से ए घटा दोगे, इसका मतलब बी माइनस ए, यानी कमी कितना अपॉन किससे इंटू हंड्रेड, ये लैंग्वेज में बन गया ना, इसको कनेक्ट कर सकते हो वैसे। तो पहले वाले में क्या था कि बी ए से ज्यादा था तो इसलिए ए रख रहे थे, जितना ज्यादा था अपॉन इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर रहे थे, और इस वाले में बी ए बी से कम है तो कम कितना अपॉन किससे इंटू हंड्रेड, इनसे मल्टीप्लाई करोगे। तो ये एक तरीके से फॉर्मूला ए और बी वेरिएबल के फॉर्म में आ गया ना। अब हमें क्या करना है, इसी को वैल्यू के फॉर्म में, जैसे मान लो हम कह रहे हैं कि इसको दिल्ली मान लेते हैं और ये मुंबई है, ठीक है। दिल्ली की पॉपुलेशन हम बोल रहे हैं कि दिल्ली की पॉपुलेशन 90 लाख है, ओके, सपोज कर रहे हैं एग्जैक्टली 90 लाख नहीं, उससे ज्यादा भी है। तो दिल्ली की पॉपुलेशन 90 लाख है और मुंबई की पॉपुलेशन 70 लाख है, लाख में है 70 लाख मुंबई की पॉपुलेशन। तो ये डेटा के फॉर्म में भी कैसे क्वेश्चन बनेंगे कि population of, uh, Mumbai is what percentage less than population of Delhi, तो इसका मतलब 70-90 से कितना कम है, यानी population of Mumbai is what percentage less than population of Delhi. ये मुंबई है, मुंबई दिल्ली से कितना कम है, यानी 70-90 से कितना कम है, ये 90 से कितना कम है, 20 इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो, सॉल्व कर दो। वन बाई नाइन की वैल्यू आप लोग कंफर्म है कितना होगा, eleven point one one, two by nine यानी टू हंड्रेड बाई नाइन का मतलब twenty two point two two percentage आ जाएगा। तो कहने का मतलब ये आप लोगों को फॉर्मूला क्लियर हुआ कि परसेंटेज इंक्रीज और परसेंटेज डिक्रीज, परसेंटेज चेंज को दो तरीके से लिख सकते हैं। तो दो डेटा में कंपैरिजन करना, दूसरा पहले से ज्यादा होगा या कम होगा, ये चीजें हम लोग रेशियो में भी रिलेट करेंगे। पहले आप लोग वैल्यू को रिलेट करने के बाद इन्हीं का यूज रेशियो में भी करेंगे, तो ये ध-, अ, सीरियसली समझिएगा। नेक्स्ट देखोगे, अब हम लोग कुछ क्वेश्चन इस पे देखते हैं। अभी ध्यान रखिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट था जो हमने लिखवाया था कि जो इंक्रीज परसेंटेज जो चेंज होगा वो आप लोग रेशियो में कन्वर्ट करके डेटा को करोगे तो सबसे आसान होगा। तो चलिए आइए क्वेश्चन करेंगे। और ये भी ध्यान देना कि जिनमें अगर हमें रेशियो नहीं निकाल सकते, जिन वेरिएबल्स में रेशियो नहीं निकाल सकते हैं उसमें इंक्रीज डिक्रीज, यानी जिसकी यूनिट नहीं सेम होती है तो उसका रेशियो नहीं निकलेगा, तो उसमें कभी भी आप लोग परसेंटेज चेंज या कंपैरिजन परसेंटेज अप्लाई नहीं कर सकते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स है, अभी इस पे कुछ क्वेश्चंस भी देखेंगे हम लोग। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ये परसेंटेज इंक्रीज, अभी बिल्कुल आसान आसान से क्वेश्चन है, पहले जो ओरल आप लोग सॉल्व कर सकते हो समझने के लिए, लेकिन ध्यान रखिए ये आसान तो क्वेश्चन है। अभी हम लोग बेसिक टर्म्स को कनेक्ट कर रहे हैं। बेसिक टर्म्स का मतलब इंक्रीज डिक्रीज परसेंटेज होता क्या है। अब इनका यूज सारे चैप्टर्स में करेंगे तो अलग-अलग तरीके से यूज करेंगे। अभी हम लोग टर्म्स को ध्यान दे रहे हैं, परसेंटेज के क्वेश्चन और भी अलग-अलग आएंगे, वो हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। ये टर्म्स की बात कर रहे हैं। देखो कह रहा है कि the present population of a town is 75,000 और नेक्स्ट ईयर कितना है 87,500, यानी कह रहा है कि एक नगर की वर्तमान जनसंख्या 75,000 है और अगले वर्ष कितनी हो जाती, 87,500 हो जाती है। पहले कितना था 75,000 था और अगले वर्ष कितनी हो गई 87,500। तो आप लोग बताओ कितने परसेंटेज एनुअल वृद्धि हुई, ये कह रहा वार्षिक वृद्धि कितनी हुई। तो अभी तो आप लोग डेटा लिखे भी थे इसको ना, देखो हमने 200-300 जो लिख रहे थे उसकी जगह पर कुछ और लिख दिया, 90-70 जो लिख रहे थे उसी जगह पर तो लिख रहे हैं। वर्तमान में 75,000 और अगले वर्ष 87,500 हो गई, नेक्स्ट ईयर 87,500 हो गई। तो कह रहा है कि एक साल में कितने परसेंटेज वृद्धि हुई, एनुअल परसेंटेज इंक्रीज बताना आप लोगों को, परसेंटेज वृद्धि। तो आप लोग बताओ सिंपल अभी समझिए, 75,000 थी और 87,500 हो गई तो कितना परसेंटेज बढ़ी? तो बढ़ी किससे, 75,000 से ना, 75,000 नीचे बढ़ी का मतलब कम वाली वैल्यू नीचे रखोगे ना। 75,000 पहले थी और बढ़ के 87,500 हो गई, कितनी बढ़ी, यानी इनका डिफरेंस कितना हुआ, 87,500 माइनस 75,000, 12,500 हुआ ना। तो डायरेक्टली यहां लिखो 12,500, यानी 12,500 बढ़ गई किससे, 75,000 से, इंटू 100 से मल्टीप्लाई कर दो, आंसर हुआ। यानी परसेंटेज इंक्रीज तो हुआ। ये डेटा पहले वाले से कितना परसेंटेज मोर देन है, यही आप लोग सॉल्व कर रहे हो। दिस यहाँ पे कैंसिल आउट हुआ, ये कैंसिल आउट हुआ, 25 3 जा 25 5 जा, it mean 16 whole two by three percentage. या अच्छा आंसर कैसे लिखा, 16.66, यानी इसी को टू बाई थ्री को कन्वर्ट करोगे तो 0.66 आ जाएगा, तो 16.66 इज करेक्ट आंसर। तो ये अभी क्वेश्चंस आप लोग वैल्यू के फॉर्म में लिखवाए थे जो आप लोग ओरली सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट एक और बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है जो आप लोग ओरली सॉल्व कर सकते हो। हाँ देखिए इसको, हाँ रीड क्वेश्चन केयरफुली। तो कह रहा कि उत्पाद शुल्क eight, eight lakh twenty five thousand से घटाकर 75,000 हो गया। तो एक ध्यान देखिए, एक जीरो यहाँ पे कम है, देखो एक जीरो यहाँ पे कम है, इसमें सही है ना। तो पहले कह रहा है कि एक आइटम का उत्पाद शुल्क eight lakh twenty five thousand यानी आठ लाख पच्चीस हजार से कितना पचा-, सात लाख पचास हजार कर दिया गया, तो उस वस्तु के लिए उत्पाद शुल्क में प्रतिशत कमी। देखो एक्साइज ड्यूटी, उत्पाद शुल्क का मतलब पहले कितना था, ये इतना रुपीस फॉर्म कितना इससे, तो आप लोग बताओ ये एट सेवन यहाँ eight two eight lakh twenty five thousand पहले था और बाद में कितना हो गया, सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गया।
अच्छा, एक चीज आप लोगों को बताए थे कि जो भी डेटा दिया है, जैसे यहाँ पे चाहे वैल्यू में सॉल्व करो, और अगर आप लोग जैसे एग्जांपल था ना कि 200, 200 500 वाला था, तो आप लोग जो आंसर 500 200 से कितना ज्यादा था डायरेक्ट सॉल्व करो, चाहे इसी को रेशियो में कन्वर्ट करो तो भी आंसर में चेंज नहीं होगा। तो आप लोग चाहो कि जो भी डेटा दिया है थोड़ा अगर कॉम्प्लिकेटेड है, उसमें कुछ कॉमन वैल्यू इजी दिख रहा तो कॉमन वैल्यू कट कर सकते हो। कहने का मतलब हम इसको और लीस्ट फॉर्म में कह सकते हैं, देखो ये दिस ये दिस, हम रेशियो में ये भी बना सकते हैं। अच्छा, और इसमें जो कॉमन है यहाँ 25, देखो 25 थ्री जा पच्चीस तिया पचहत्तर हुआ ना, और यहाँ कितना हुआ सात, पच्चीस तिया पचहत्तर, यहाँ पच्चीस तिया पचहत्तर तीस, और सॉल्व कर सकते हो यहाँ 11 रेशियो कितना, यहाँ 10। लेकिन ध्यान रखिए रेशियो निकालने में टाइम वेस्ट नहीं करना है, तो रेशियो निकालने में टाइम वेस्ट करो उससे सही तो हम लोग लेस करके सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आप लोगों को चेक करना कि हमें लेस करके सॉल्व करना है कि रेशियो निकालना आसान है। लेकिन हाँ, रेशियो निकालना आसान होगा तो आंसर आप लोग देखते ही बता सकते हो। हम ये कह सकते हैं एक्साइज ड्यूटी पहले eight lakh twenty five thousand थी और बाद में सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गई। हम ये भी कह सकते हैं कि पहले एक्साइज ड्यूटी और अब एक्साइज ड्यूटी का रेशियो 11 रेशियो 10 था, यानी बताओ पहले से कितना परसेंटेज कमी हुई एक्साइज ड्यूटी में, यानी कितना परसेंटेज लेस हुआ, 1, किससे, 11 से इंटू 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे तो nine whole one by eleven बोलो या nine point zero nine percentage बोलो, इतने की कमी हुई आंसर। अच्छा, यहाँ पे यहाँ डिवाइड करोगे 9.09 परसेंटेज, इसे परसेंटेज में दो डेसिमल तक लिखोगे तो आ जाएगा, ये लिख दोगे, क्लियर है। तो आप लोग जो वैल्यू है उसे रेशियो में भी कन्वर्ट कर सकते हो तो भी आसान हो जाएगा, उससे इजी होता है, लेकिन जरूरी नहीं कि हर वैल्यू को रेशियो में कन्वर्ट करो, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आप लोग करोगे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखोगे, एक और इस पे बेहतरीन क्वेश्चन देखेंगे। हाँ, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, यानी कि ये 2016 में सीजीएल मेंस में आया हुआ क्वेश्चन है। इसको बहुत ध्यान से समझिए, बहुत आसान सा क्वेश्चन, लेकिन बहुत लोगों को कंफ्यूजन होगा इसमें। The length of rectangle increase by 40% and its breadth increase by 20%। कहने का मतलब एक आयत की लंबाई को 40% बढ़ा दी जाए और उसी की उसकी चौड़ाई को भी चौड़ाई को 20% बढ़ा दिया जाए, तो बताइए उसका ध्यान दो क्षेत्रफल नहीं, मैक्सिमम क्वेश्चन आप लोग क्षेत्रफल पढ़ते थे, लेकिन यहाँ पेरीमीटर की बात की जा रही, परिधि की बात की जा रही है। यानी आप लोग ये तो क्लियर है, ये रेक्टेंगल है यानी आयत है, तो इसकी लेंथ लेंथ के इक्वल होगा और ब्रेथ ब्रेथ के इक्वल होगा। अगर ये लेंथ होगा तो ये ब्रेथ होगा, तो ये भी एल होगा, और बी है तो ये भी बी होगा। और यहाँ अभी कंफर्म है इसके जो एडजेसेंट एंगल होंगे वो 90 डिग्री पर इंटरसेक्ट करेंगे, और ये भी कंफर्म है तो इसका जो डायगोनल होगा यानी जो इसका विकर्ण होगा दो भाग में डिस्ट्रीब्यूट करना। मान लो ये प्रॉपर्टी भी आप लोगों को पता है रेक्टेंगल की, तो कह रहा है कि यहाँ समझिए कि अभी वैल्यू नहीं दिया, अभी तक वैल्यू दिया था, लेकिन यहाँ थोड़ा सा कंफ्यूजन है कि आयत की लेंथ को बढ़ाया और ब्रेथ को बढ़ाया, जो भी प्रारंभ में थी और बाद में जो प्रारंभ में थी और लेंथ और ब्रेथ को बढ़ा दिया, तो फाइनल जो हो गई पेरीमीटर वो कितना परसेंटेज चेंज है। देखो ये कह रहा है उसकी परिधि, कहने का मतलब स्टार्टिंग में रेक्टेंगल की जो परिधि थी और जो फाइनल परिधि हो गई, तो ये कह रहा ना कितना परसेंटेज चेंज हुई। तो कहने का मतलब पहले जो था परिधि, अब वो आप लोग लेट करोगे, पहले जो था और बाद में जो था उसमें कितना परसेंटेज चेंज हुआ। मेन हमें समझना, देखिए ये ध्यान रखिए 40% 20% इंक्रीज कैसे करना वो हम लोग अभी क्वेश्चन में पढ़ेंगे, लेकिन इस क्वेश्चन में आप लोग डायरेक्टली ऐसे यूज करो जैसे बता रहे हैं। आप लोग क्लियर है? अगर हम रेक्टेंगल की लेंथ को एल लेट कर लें और बी ब्रेथ को बी मान लें, लंबाई को एल मान लें, चौड़ाई को बी मान लें, आप लोग एक्स और वाई के फॉर्म में भी, ए और बी के फॉर्म में भी लेट कर सकते हो, लेकिन हमने एल और बी के फॉर्म में लेट किया। आयत की लंबाई एल हुआ, चौड़ाई बी हुआ, तो आप लोग क्लियर है पेरीमीटर परिमाप क्या होता है आयत का, परिमाप सभी कंफर्म है, यानी सभी को ऐड कर दो, L plus B, L plus B, यानी टू एल प्लस बी परिमाप होता है। I hope ये सबको कंफर्म होगा, ये बेसिक फॉर्मूला है ना। ओके, ये परिमाप हुआ। तो अगर हमें लंबाई और चौड़ाई लेट कर दिया तो प्रारंभिक इसका जो परिधि होगा, जो परिमाप होगा वो कितना होगा, टू एल प्लस बी ये होगा, ठीक है। अब ये कह रहे हैं कि लंबाई को कुछ परसेंटेज बढ़ा दें, चौड़ाई को कुछ परसेंटेज बढ़ा दें, इसका मतलब लंबाई जो पहले थी आप लोग लेट किए उसको बढ़ा दें। तो पहले लंबाई एल थी उसको 40% बढ़ाएँ, तो अभी ऐसे समझिए किसी वैल्यू को 40% बढ़ाते हैं, इसका मतलब 100 में 40 जोड़ दें, 140 पर उसकी वैल्यू निकालना है, 140 बाई 100 से मल्टीप्लाई कर दो। कैसे बढ़ाते हैं, वैल्यू से, परसेंटेज से, रेशियो से, ये हम लोग आगे डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन अभी आप लोग समझिए 40% किसी वैल्यू को बढ़ाना है, 140 बाई 100 से मल्टीप्लाई कर दो, यानी ये क्या हुआ, नई लंबाई हो गई। अब कह रहा चौड़ाई को 20% बढ़ा दे, नई चौड़ाई कितना हुआ 120 बाई 100, देखिए चौड़ाई 20 बढ़ाना है तो 100 में 20 जोड़ दो, 120 बाई 100, तो नया परिमाप क्या होगा, two L, two new length plus new breadth. तो आप लोग बताओ जो प्रारंभिक क्षेत्रफल था, यहां से ये दो दो मान कैंसिल हो गया, जो प्रारंभिक क्षेत्रफल था, ये दो वेरिएबल है इसीलिए ब्रैकेट में लिखोगे, जो प्रारंभिक क्षेत्रफल था, अब इसमें अगर यहाँ कॉमन भी करते देखो 2 से 2 सेवन जा, 2 5 जा, 2 से 6 जा, 5 जा, यहाँ वन बाई फाइव कॉमन भी ले लोगे तो यहाँ क्या बचेगा, यहां से देखोगे सेवन एल बचेगा और प्लस कितना सिक्स बी बचेगा। क्या इनमें और इनमें कभी रेशियो निकाला जा सकता है? नहीं निकाला जा सकता है। तो इसका मतलब ये हुआ, यही आप लोग डिस्कस कर सकते, कर रहे थे कि जब भी टू वेरिएबल्स किसी भी फॉर्म में हो, किसी फॉर्म में हो, अगर उनमें यूनिट यानी आपस में यूनिट सेम नहीं कर सकते या उनका रेशियो नहीं फाइंड कर सकते तो आपस में इंक्रीज डिक्रीज भी नहीं निकाल सकते, जैसे यहां पर था, यानी ये L plus B two variable है और ये टू वेरिएबल जब सेम होगा तब जब दोनों कटेंगे तभी फाइंड कर सकते हो, अदरवाइज फाइंड नहीं कर सकते हो, ध्यान रखिएगा। इसका भी बहुत अलग-अलग तरीके से यूज है, वो हम लोग डिस्कस करेंगे। तो फाइनल इसका आंसर क्या हुआ, सी एन डी। मेन बताने का मतलब होगा जब भी आप लोग रेशियो से कोई फॉर्मूला लगाओ तो पहले तो ये समझिए वो वन वेरिएबल है या टू वेरिएबल है। जैसे अगर हम यहाँ एरिया की बात करते तो एरिया का फॉर्मूला यानी रेक्टेंगल के एरिया का फॉर्मूला लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, यानी एल इंटू बी होगा इसका एरिया।
और अगर लेंथ और ब्रेथ को बढ़ाएंगे तो जो वेरिएबल होगा मल्टीप्लाई होगा, वेरिएबल एक ही मिलेगा। इसका मतलब यहाँ कुछ भी, यहाँ फाइव बाई एल कर दें, थ्री बाई फोर भी कर दें, यानी एल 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 और बी जो लेट कर रहे हो वेरिएबल कट जाएगा, वो वन वेरिएबल का इक्वेशन होगा। तो इसलिए यहाँ पे एरिया में निकाल सकते हो, जो कि फॉर्मूले से और भी रेशियो के तरीके से हम लोग अभी पढ़ेंगे। लेकिन जिनमें टू वेरिएबल वाले होंगे वो बहुत ध्यान दीजिएगा। जैसे ये हुए, या एक क्वेश्चन बनता है किसी का इनकम इक्वल टू क्या होगा, एक्सपेंडिचर और सेविंग, यानी एक्सपेंडिचर को बढ़ाएं, सेविंग को बढ़ाएं, फिर इनकम में चेंज पूछा जाता है, तो वो भी बहुत ध्यान देना कि वहां भी रेशियो नहीं निकाल सकते हैं। आई होप ये सभी को क्लियर होगा। ओके, चलिए एक लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्योंकि अभी हम लोग जो भी क्वेश्चन है सभी एक ही पैटर्न पर डिस्कस कर रहे हैं, जिससे आप लोगों को रट जाए। पैटर्न क्या था, परसेंटेज चेंज, चेंज में यानी टू वैल्यू दिया होगा, दूसरी फर्स्ट से मोर देन होगा या लेस देन होगा, तो आप लोगों को फाइनल बताना है कि कितना परसेंटेज मोर देन है या कितना परसेंटेज लेस देन है, ये डिस्कस करेंगे। चलिए ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। और देखिए अब आप लोग क्वेश्चन के नेचर को देख के समझना है। सबसे पहले ध्यान देना कि क्वेश्चन का अगर क्वेश्चन अगर हम रेशियो के फॉर्म में रिलेट कर लेते हैं तो सबसे आसान हो जाता है। जैसे इसको पढ़िए, In an examination, total four lakh thirty-seven thousand six hundred students are appeared and the ratio of boys and girls is seven ratio sixteen. Uh, forty-two whole six by seven percent boys and sixty-two point five percent of girls are pass. तो इतने ये क्या है, अपीयर, किसी एग्जाम में इतने अपीयर होते हैं, ध्यान रखिएगा, यानी इतने सम्मिलित होते हैं ना। और कह रहा कि बॉयज और गर्ल्स इतने रेशियो में और ये वैल्यू में दिया है, वैल्यू में इतने शामिल होते हैं, रेशियो में बॉयज और गर्ल्स जो होते हैं, बॉयज और गर्ल्स टोटल स्टूडेंट में इस रेशियो में शामिल होते हैं। forty-two point forty-two whole six by seven percent boys and sixty-two point five percent of girls are pass. ये कह रहा है कि बॉयज और गर्ल्स शामिल होते हैं, मान लो टोटल परीक्षा दिए बॉयज और गर्ल्स शामिल हुए, तो जितने बॉयज हुए तो वो सारे पास नहीं हुए, बॉयज में कुछ परसेंट पास हुए और जो गर्ल्स हैं वो गर्ल्स में कुछ परसेंटेज पास हुए, ये कह रहा है। देखो गर्ल्स बॉयज में forty-two whole six by seven pass है, गर्ल्स में इतना पास है। तो कह रहा find the number of failed girls is what percentage more और less than total number of boys who appeared in examination. ध्यान रखिएगा, ये समझिए क्या कह रहा है कि the number of failed girls, सबसे पहले कह रहा कि the number of failed girls, failed को एफ लिख देते हैं और गर्ल्स को गर्ल्स, अच्छा गर्ल्स पूरा लिख देते हैं, ठीक है। ये the number of failed girls is what percentage more और less than total number of boys appeared. ये ध्यान दीजिएगा, यहाँ बॉयज कह रहा है अपीयर्ड यानी नॉट पास और फेल, ये अपीयर्ड बोला गया। तो ये समझ में आप लोगों को आ रहा होगा कि सबसे पहले जो सॉल्व करना है कि बॉयज अपीयर का जो नंबर होगा उससे अगर गर्ल्स फेल नंबर ज्यादा होगा तो परसेंटेज मोर लगेगा, क्योंकि ये क्लियर नहीं किया कि मोर है या लेस है, और अगर कम होगा तो परसेंटेज लेस होगा। तो एक चीज ध्यान दिए, हम यहाँ पे ये तो क्लियर है, अगर हमें डेटा जो पूछना जो फाइंड करना है यानी नंबर ऑफ अपीयर्ड बॉयज और फेल्ड गर्ल्स, ये डेटा अगर रेशियो के फॉर्म में भी आ जाए तो कनेक्ट कर सकते हो। एक क्वेश्चन रेशियो का आप लोग कंपैरिजन में किए थे, उसी की हेल्प से ये सॉल्व करोगे तो कैसे होगा, देखो टोटल फोर लाख सैंतीस, four lakh thirty seven thousand six hundred में बॉयज और गर्ल्स इस रेशियो में अपीयर हैं। तो जब रेशियो में अपीयर हैं तो वैल्यू में कितने अपीयर हुए निकाल सकते हो भाई। रेशियो में अगर इसका मतलब है कि four lakh thirty seven thousand six hundred को सेवन रेशियो, अ, सिक्सटीन में डिस्ट्रीब्यूट करो तो बॉयज और गर्ल्स कितने कितने अपीयर हैं आ जाएगा। तो अब कितने कितने अपीयर निकालो या कितने कितने अपीयर का रेशियो, ये दोनों सही है। तो इट मीन्स हम ये बोल सकते हैं कि जिनको थोड़ा कंफ्यूजन है वो एक्स मान सकते हैं कि बॉयज कितने अपीयर हैं, सेवन एक्स हमें कंफर्म है। फेल्ड गर्ल्स ये गर्ल्स कितनी अपीयर पहले में पता है सिक्सटीन एक्स। तो अगर जो हम यहाँ पे सेवन और यहाँ सिक्सटीन लिख रहे हैं इसको हम चाहें तो वैल्यू में कर सकते थे ना कि यहाँ पे अगर हमें बॉयज चाहिए, टोटल बॉयज कितने हैं, तो आप लोग ऐसे करते हैं सोलह और सात कितना तेईस, यानी ट्वेंटी थ्री रेशियो की वैल्यू ऐसे करते थे ना। देखो यहाँ लिख दे रहे हैं, तो आप लोग ऐसे करते थे कि तेईस रेशियो की वैल्यू दिया है कितना, four lakh thirty seven thousand six hundred, और आप लोग बॉयज चाहिए तो सेवन बाई ट्वेंटी थ्री, यही तो करोगे। देखिए गर्ल्स चाहिए तो गर्ल्स का मतलब सिक्सटीन, ट्वेंटी थ्री की वैल्यू कितना four three seven, four three seven six zero zero, ठीक है। तो आप लोगों को गर्ल्स चाहिए तो सिक्सटीन की वैल्यू, लेकिन जब रेशियो निकालोगे देखो तो अपने आप ही कट रहा ना, तो बचे तो बार बार वही बचेगा सोलह, सात और सोलह। तो जब भी यहाँ पे कॉमन डेटा होगा अपने आप कट जाएगा। तो चाहे आप लोग एक्स लेट करो या नहीं लेट करो, इसका मतलब कॉमन अपने आप कट रहा है। तो ओके, चलिए फाइनल हम क्वेश्चन पे आते हैं, फिर से देखोगे जो हमें सॉल्व करना उसे हमें ध्यान में रखते हुए रेशियो निकालना है, वो समझिए। सपोज यहाँ पे आप लोगों को बॉयज अपीयर, तो हम सात लिख दे रहे हैं, एक्स नहीं लिख रहे हैं। गर्ल्स अपीयर ये सात सोलह, ये कंफर्म है। अब आगे कह रहा है, दे-, देखिएगा यहाँ बॉयज अपीयर तो सात तो सही है, ये बॉयज अपीयर की बात कर रहा, लेकिन गर्ल्स फेल की बात कर रहा, यानी जितने बॉयज अपीयर है उसमें पास और फेल, तो लेकिन बॉयज में पास फेल कुछ नहीं, सिर्फ जितने अपीयर हो वो बात की जा रही है। गर्ल्स कह रहा है कि गर्ल्स जितनी फेल है, हमें पता है देखो, and 62.5% ऑफ गर्ल्स आर पास, यानी जितनी गर्ल्स अपीयर हैं उनमें साढ़े बासठ परसेंट पास हो गई। तो आप लोग बताओ गर्ल्स अगर मान लो कुछ गर्ल्स अपीयर हैं उसमें 62.5 पास हैं, इसका मतलब फेल कितनी है 37.5। तो इसका मतलब 16 का साढ़े सैंतीस परसेंट निकालोगे ना, 16 का साढ़े सैंतीस परसेंट फाइंड करोगे तो और साढ़े सैंतीस परसेंट की वैल्यू भी कितनी होती, तीन बटा आठ होती ना। डेसिमल करोगे आप लोगों को, अ, सॉल्व करेंगे, चाहे साढ़े बारह परसेंट का तीन गुना ऐसे याद करो, और चाहे बेसिक से साढ़े सैंतीस परसेंट ऐसे लिखो फिर प्रॉपर, यानी इनकी वैल्यू थ्री बाई एट। तो आप लोग साढ़े सैंतीस परसेंट को डायरेक्ट थ्री बाई एट भी लिख सकते हो। यहाँ ट्वेंटी फाइव वन जा, ट्वेंटी फाइव फाइव जा, ट्वेंटी फाइव फोर जा चालीस हुआ, और फाइव से फाइव थ्री जा, फाइव एट जा, यानी थ्री बाई एट ये हो गया ना, साढ़े बारह का तीन गुना। तो सोलह का अब इसे सॉल्व, इनका रेशियो निकालना है, देखो एट टू जा, तो यहाँ सेवन रेशियो कितना सिक्स हुआ। तो इसका मतलब हुआ कि अगर रेशियो में अगर बात करो कि बॉय जो अपीयर है वो सात रेशियो थे और जो गर्ल्स, जो फेल हैं वो छह रेशियो में थे। तो हमें तुलना किससे करना है? इससे, यानी सात से छह बताओ मोर है या लेस है? बॉयज अपीयर से गर्ल्स फेल लेस है या मोर है? लेस है। कितना परसेंटेज लेस है निकालोगे, लेस कितना है वन, किससे? सेवन से इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दोगे, वन बाई सेवन की वैल्यू कितना हुआ फोर्टीन पॉइंट टू एट, कहीं है? हाँ बिल्कुल डी ऑप्शन है फोर्टीन पॉइंट टू एट। ये एग्जैक्टली आप लोग सॉल्व कर सकते हो। क्लियर? तो अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, सिर्फ इतने दिन में इतने सारे क्वेश्चन, दो ही कॉन्सेप्ट अभी पढ़े कि कंपैरिजन कैसे करोगे और इंक्रीज डिक्रीज। लेकिन ये ध्यान दीजिएगा कंपैरिजन परसेंटेज का यूज हम लोग बहुत वाइडली करेंगे, बार ग्राफ में, रेशियो में, इन सब में करेंगे और इनका भी यूज करेंगे। तो ये माइंड में क्लियर होना चाहिए कि ये किस किस फॉर्म में यूज कर सकते हैं, यानी रेशियो, परसेंटेज और वैल्यू के फॉर्म में यूज कर सकते हैं। तो चलिए बाकी हम लोग यहाँ से नेक्स्ट सम में यहाँ से कंटिन्यू करेंगे। नेक्स्ट सम में है कि वैल्यू को हम कैसे परसेंटेज में इंक्रीज और डिक्रीज करेंगे, और एक वैल्यू दिया कि जैसे दो वैल्यू में हम कॉमन चेंज करते हैं तो नेट चेंज कितना आया, या अलग अलग चेंज करते हैं तो नेट चेंज कितना आया, तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद इन सबसे मिक्स क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, चलिए तब तक के लिए नेक्स्ट सम में हम लोग मिलते हैं। Thank you.